नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के साथ में तो ये वाला telegram जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला telegram ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट pics, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा SCS daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर follow कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर follow करते रहिए।
दोस्तों, Allahabad High Court के समीक्षा अधिकारी वाले एग्जाम के लिए ये full length mock test paper number eight है, जिसे कि आप यहाँ देखने जा रहे हैं और 200 एमसीक्यूज पर हम चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न आप देख रहे हैं, select the correct option among the following revolt of 1857, इसी के अकॉर्डिंग आपको देखना है। तो एक तरफ प्लेस दिया है, दूसरी तरफ इंपॉर्टेंट लीडर्स के नाम दिए हुए हैं। जैसे कि देखिए इसमें राजस्थान से सुरेंद्र शाही जी ने नेतृत्व किया था और फर्रुखाबाद से तुफजल हसन खान ने नेतृत्व किया था, असम से हरदयाल सिंह ने किया था और मनीराम दत्त बरुआ ने उड़ीसा से किया था। तो बाकी सब गलत है, इसमें सिर्फ बी वाला सही है जो फर्रुखाबाद वाला ऑप्शन है। बाकी जितने हैं, जैसे राजस्थान से हरदयाल सिंह ने किया था, मनीराम दत्त ने असम से किया था और सुरेंद्र शाही जी ने उड़ीसा से किया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि कौन सा इसमें से सही है। तो सही की बात अगर की जाए तो इसमें बाकी सब तो ठीक है, लेकिन जो 1913 करके दिया है वही एकमात्र गलत है। कलकत्ता में ये सेशन आयोजित किया गया था। यहाँ पे असल में पूछा क्या जा रहा है, पूछा जा रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उस अधिवेशन के बारे में सही विकल्प का चयन कीजिए जहाँ पहली बार जन गण मन को गाया गया था, यानी राष्ट्रगान को गाया गया था। तो सही इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखिए क्या दिया है कि it was held in 1930, it was held at Calcutta, और इसके जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे, बिशन नारायण धर थे। तो बाकी इन्फॉर्मेशन तो ठीक है, लेकिन इसमें 1913 वाली जो जानकारी दी है वो गलत है। 1911 का वो डेट था जिस पर कि ये कलकत्ता सेशन होता है और यहाँ जनगण मन को पहली बार गाया जाता है। तो इस प्रश्न में ये पूछना चाहिए था कि गलत कौन सा है, तो गलत इसका पहला वाला है, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो तब जाकर ए वाला होता, यहाँ पर 1911 होगा, ठीक है। तो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन इसमें से बाहर करनी थी, बाकी सब सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो सोम प्रकाश समाचार पत्र के संस्थापक देवेंद्रनाथ टैगोर थे, इंडियन मिरर न्यूज़पेपर के संस्थापक ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, बंदे, अ, बंदे मातरम न्यूज़पेपर जो है इसके संस्थापक अरविंदो घोष थे और आल ऑफ the above करके दिया हुआ है। सही क्या है? तो इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, बंदे मातरम न्यूज़पेपर वाला सही है, ठीक है। अरविंदो घोष यहाँ सही दिया है और ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा सोम प्रकाश समाचार पत्र की स्थापना की गई थी और यहाँ पर क्या दिया है, देवेंद्रनाथ टैगोर, तो ये गलत हो गया। और इंडियन मिरर के संस्थापक कौन थे, देवेंद्रनाथ टैगोर थे, यहाँ उल्टा दिया हुआ है, क्रॉस मैच होना चाहिए था। फिलहाल इसका सी वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए।
पूछा गया है कि किस राज्य को लॉर्ड डलहौजी के व्यपगत सिद्धांत के अंतर्गत अठारह सौ तिरपन के बाद शामिल किया गया था। अब इसमें आप देखिए तो सतारा को शामिल किया गया था अठारह सौ अड़तालीस में, जैतपुर को अठारह सौ उनचास में और अठारह सौ बावन की जो डेट थी उसमें उदयपुर, नागपुर को अठारह सौ चौवन में, तो इसमें से बाहर फिर कौन होगा, नागपुर हो जाएगा। और सबसे अंत में अवध। उसके बाद फिफ्थ वाले को देखते हैं, कहा जा रहा है कि when was the Sharda Sadan founded, Sharda Sadan की स्थापना कब की गई थी और who among the following had founded the Sharda Sadan, मतलब इसमें से किसने शारदा सदन को एस्टेब्लिश किया था ये भी बताना है। अब इसमें आप नाम देखिए और डेट देखिए। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। पंडिता रमाबाई के द्वारा स्थापना की गई थी और डेट क्या थी, 1889 थी, तो करेक्ट आंसर इसमें से हो जाएगा बी वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो हिंदू महासभा के संस्थापक मदन मोहन मालवीय जी थे। विश्व भारती की स्थापना नर्स, ये आप देख रहे हैं यहाँ पे नारायण मल्हार जोशी जी ने की थी, ठीक है। विश्व भारती की स्थापना किसने की थी, नारायण मल्हार जोशी जी ने की थी। सोशल सर्विस लीग के संस्थापक रविंद्रनाथ ठाकुर थे या टैगोर भी उन्हें आप कहते हैं। तो आप इसमें से बताइए सही कौन सा है। देखिए छठवां जो आप देख रहे हैं ना, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। केवल जो हिंदू महासभा वाला मदन मोहन मालवीय दिया है वो सही है, बाकी नीचे वाले जो है वो गलत है। इसमें अगर आप देखें तो विश्व भारती की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा की गई थी और नारायण मल्हार जोशी ये सोशल सर्विस लीग के संस्थापक थे। अब इसके बाद नीचे आपको क्रोनोलॉजी अरेंज करनी है तो स्वराज पार्टी है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी है और हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन है। अब इसमें आप देखें तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, सी वाला इसमें अरेंजमेंट परफेक्ट है, पहला तीसरा दूसरा, मतलब स्वराज पार्टी की स्थापना होती है 1923 में, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना होती है 1924 में और सबसे अंत में होती है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना या आर्मी की स्थापना 1928 में। तो इसे हमने देखा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। Native marriage act Lord Irwin के समय में आता है। एज ऑफ कंसेंट एक्ट जो है वो लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय में आता है। शारदा एक्ट का समय जो है वो लॉर्ड लैंसडाउन का जमाना था। अब इसमें से आप बताइए कि सही कौन सा है, और इसे अगर आप ध्यान से देखें तो इसका करेक्ट आंसर ए डी वाला हो जाएगा, नॉन ऑफ दीज, क्योंकि करेक्ट हमें चुनना था। और नेटिव मैरिज एक्ट जो है वो लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय में आता है, ठीक है। जबकि आप देखें कि एज ऑफ कंसेंट एक्ट जो है वो आता है लैंसडाउन के समय में, लॉर्ड इरविन के समय में आता है शारदा अधिनियम। तो इसमें से कुछ भी जो है वो सही नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं। इनकरेक्ट ऑप्शन को आपको बाहर करना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 है, माउंटेग्यू अगस्त डिक्लेरेशन मतलब माउंटेग्यू की अगस्त डिक्लेरेशन है और उसकी जो डेट है वो भी 1919 है। जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है उसकी भी 1919 है और रॉलेट एक्ट की भी 1919 है। इसमें से गलत की तलाश आपको करनी है। तो गलत कौन सा है, बी वाला है। माउंटेग्यू की घोषणा कब होती है, 1917 में होती है, ना कि 1919 में, तो यही वाला इसमें से गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि बीसवीं शताब्दी से संबंधित कौन सा अधिनियम है? तो प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम आप देख रहे हैं। कलकत्ता कारपोरेशन एक्ट है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है और राजकीय उपाधि अधिनियम है। इसमें से आप देखकर बताएँ। और देखिए क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए वाला कलकत्ता कॉर्पोरेशन एक्ट ये अठारह सौ निन्यानवे में आया था। बाकी जितने हैं वो सब 1900 वाले हैं, ठीक है। माफ कीजिएगा, बाकी सब जितने हैं वो भी 1800 वाले हैं। एकमात्र इसमें 1900 वाला कौन सा है जो कर्जन के समय में आता है? प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम, जो कि बाद में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की नींव बनता है। तो 1904 में वही एकमात्र आता है जिसे कि आप 20वीं शताब्दी का कह सकते हैं, और वो है एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स प्रिजर्वेशन एक्ट। बाकी जितने हैं, जैसे कि कलकत्ता कॉर्पोरेशन की डेट आपने देखी, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की डेट क्या है? अठारह सौ अठहत्तर है, और राजकीय उपाधि अधिनियम की डेट है अठारह सौ छिहत्तर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। Arrange the following in chronological order. तो Deepawali declaration by Lord Irwin, इसके अलावा मर्डर, मर्डर ऑफ स्वामी श्रद्धानंद और visit of Simon Commission to India, इसमें आप देख रहे हैं। तो अब इसमें आप देखकर बताइए कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या होगा इसका। देखिए बी वाला हो जाएगा। दीपावली घोषणा होती है उन्नीस सौ उनतीस में, इसका बी वाला ऑप्शन चुन लेते हैं। और उसके बाद स्वामी, स्वामी श्रद्धानंद की हत्या होती है 1926 में, साइमन कमीशन भारत आता है 1928 में, और यही इसका क्रम है, तो बी वाले ऑप्शन को हम चुनते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। Arrange the following in chronological order. तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, इसके अलावा पूना सार्वजनिक सभा, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, इस प्रकार से दिया है। अब ये तीन जो संस्थाएं हैं इन्हें आपको क्रोनोलॉजी में अरेंज करना है। और ट्वेल्थ नंबर का जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? डी वाला हो जाएगा। अठारह सौ पचासी में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना होती है, पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना होती है 1870 में, और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन को स्टैब्लिश किया जाता है अठारह सौ इक्यावन में। तो इसका जो सही क्रम है वो कौन सा होगा? डी वाला हो जाएगा, तीसरा, दूसरा और पहला। इसके बाद थर्टीन नंबर के क्वेश्चन को देखिए, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो दंडिन के द्वारा किरातार्जुनियम की रचना की गई थी, भास कवि ने दस कुमार चरित्र को रचा था, और भट्टी ने रावण बध नाम का जो ग्रंथ है उसको लिखा था, जबकि भैरव कवि ने दूत घटोत्कच नाम का जो ग्रंथ था उसको लिखा था। अब इसमें आप बताइए कि सही क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और इसका हो जाएगा सी वाला, क्योंकि सी वाले ऑप्शन में लिखा हुआ है कि भट्टी ने रावण वध को लिखा था, रावण वध के रचयिता इसमें सही वही एकमात्र दिया हुआ है ना, भट्टी ने रावण वध को लिखा था, यही एकमात्र सही है। बाकी जितने हैं, जैसे आप देखें कि दशकुमार चरित्र ये किसका है, दंडिन कवि का है, जिन्हें कि दंडी भी कहा जाता था। भास के द्वारा क्या लिखा गया था? भास के द्वारा दूत घटोत्कच को लिखा गया था, और भैरवी या भैरव कवि का किरातार्जुनियम था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। गुप्त काल और वाकाटक काल के बारे में कुछ यहाँ पर शब्दावली दे रखी है, जैसे कि खिल जो है ये अनाम भूमि को कहा जाता था, और अपराहत जो होता था ये हैबिटेट लैंड होता था, कल्टीवेबल वेस्ट लैंड को कहा जाता था अपरत, और वास्तु किसको कहा जाता था, अनसेटल्ड जो लैंड होते थे उसको कहा जाता था। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। खिल जो था ये अनाम भूमि को कहा जाता था, यही एकमात्र इसमें सही है, बाकी जितने हैं वो गलत है।
जैसे कि आप देख रहे हैं अपराहत जो है ये कृषि योग्य बंजर भूमि को कहा जाता था, अपरत जो था ये अस्थिर भूमि को कहा जाता था, और निवास स्थान की जो जमीन होती थी उसको वास्तु कहा जाता था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, 15 में कहा गया कि किंगडम है और उसके साथ साथ जो प्रीमियम पोर्ट्स हैं वो दे रखे हैं। तो पांड्य राज्य का जो पोर्ट था वो तोंडी और मुचीरी था। चोलों का क्या था? चोलों का पुहार था जिसे कि कावेरी पट्टनम भी कहा जाता है, और चेर का कोरकई था, मतलब चेरों का कोरकई था। अब इसमें से आप देखकर बताएं तो क्वेश्चन नंबर 15 का बी हो जाएगा, ठीक है। चोल वाला सही है इसमें, बाकी सब गलत है। चोलों का पुहार था वो ठीक है। कोरकई जो था ये पांड्य राज्य का था, पुहार जो कावेरी पट्टनम है ये चोलों का था, और तोंडी या मुचीरी जो था ये चेरों का था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में आपसे कहा गया कि arrange the following in chronological order. तो बैटल ऑफ चंदेरी है, बैटल ऑफ कन्नौज है, बैटल ऑफ तालीकोटा है। देखकर बताइए। देखिए सोलहवां जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर इसमें से डी हो जाएगा। चंदेरी का युद्ध 1528, ठीक है। उसके बाद आप देखें कि कन्नौज का युद्ध होता है 1540 और तालीकोटी का युद्ध होता है 1565। और इस क्रम में अगर करिएगा तो ये पहले से व्यवस्थित है, कुछ इसमें अरेंज नहीं करना था। इसके बाद सत्रहवें नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। होलसे डायनेस्टी के होलसे डायनेस्टी की जो राजधानी थी वो धारा नगरी थी। यादव राजवंश या यादव डायनेस्टी की जो राजधानी है वो देवगिरी है। पाल वंश का संबंध द्वार समुद्र से और परमार वंश का संबंध मुंगेर से। अब इसमें बताइए कि सही क्या है। तो 17 का बी हो जाएगा। यादव का देवगिरी, देवगिरी के यादव आपने सुना होगा, वो सही है। बाकी अगर आप देखें तो होलसयों का द्वार समुद्र था, पाल का क्या था, मुंगेर था, और परमारों का धार नगरी था। तो इस प्रकार से है और इसमें से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। परमार राजा भोज आपने सुना भी होगा। क्वेश्चन नंबर 18 को देखिए, यहाँ पर कहा गया कि सही विकल्प का चयन कीजिए। तो पल्लव मल्ल की उपाधि ये प्रवरसेन प्रथम की थी। दूसरा अशोक कहा जाता था नंदीवर्धन द्वितीय को, नंदीवर्मन द्वितीय को असल में। और निशंक शंकर ये बल्लाल सेन की उपाधि थी। और धर्म महाराज ये कनिष्क को कहा जाता था। सही क्या है? तो सही इसमें अगर देखें तो सी वाला है, ठीक है। इसमें अगर आप देखें तो निशंक शंकर जो उपाधि थी ये वल्लाल सेन वाली जो दी है ये सही है। धर्म महाराज किसको कहा जाता था? प्रवर सेन प्रथम को कहा जाता था। और नंदीवर्मन द्वितीय जो था इसको पल्लो मल्लो या पल्लो मल्ल कहा जाता था। इसके अलावा दूसरा अशोक ये कनिष्क को कहा जाता था, पल्लवों का मल्ल। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। फॉसिल नेशनल पार्क असम में है, संजय गांधी नेशनल पार्क महाराष्ट्र में है, माओलिंग नेशनल पार्क अरुणाचल में है। अब इसमें से आप बताइए कि गलत क्या है। तो गलत इसका ऊपर वाला ही है। फॉसिल नेशनल पार्क ये असम में कहाँ से पहुंच गया, ये तो मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो ए वाला ऑप्शन गलत है। क्वेश्चन नंबर 20 को देखिए, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो wild life protection act 1972, forest conservation act 1980, environment protection act 1986। तो इनकरेक्ट क्या है? तो इनकरेक्ट इसमें कुछ नहीं है, जितने दिए हैं सब सही है, तो हम डी वाले को चुन लेते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 को देखते हैं, कौन सी इसमें से कृष्णा नदी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, मतलब सहायिका नहीं है। अब इसमें आप देखिए तो कृष्णा की जो सहायिका है उसमें इसमें से अ, असल में ये पूछ रहा है कि कृष्णा की सहायिका कौन सी नदी है, ठीक है, मतलब जितनी नदियों के नाम दिए हैं उसमें से कोई एक ही कृष्णा की सहायिका है, ऐसा इसमें दिया हुआ है। तो इसमें से मल्लप्रभा या मालप्रभा जो नदी है ये क्या है, ये कृष्णा की सहयोगी है। बाकी जितनी भी आप देख रहे हैं वो कावेरी की सहयोगी है, जिसमें कि हेमावती, कपिला और शिमशा का नाम आता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 को देखते हैं। यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है, तो कोयना डैम जो है वो महाराष्ट्र में है, मेट्टूर जो है वो तमिलनाडु में, नागार्जुन सागर तेलंगाना में और इंदिरा सागर राजस्थान में। अब इसमें से बताइए कि इनकरेक्ट कौन सा है। तो बाईसवां जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। इंदिरा सागर डैम की लोकेशन कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है और यहाँ पर दिया हुआ है राजस्थान, तो यही गलत है। क्वेश्चन नंबर 23 को देखते हैं। हिल स्टेशन दिया है और स्टेट दिया हुआ है, तो पंचगनी पश्चिम बंगाल में है, लैंसडाउन महाराष्ट्र में है, डलहौजी हिमाचल में है और कलिम्पोंगा उत्तराखंड में है। सही क्या है? तो सही इसका सी वाला है, ठीक है। डलहौजी और हिमाचल प्रदेश वाला जो विकल्प है वो परफेक्ट है। बाकी जितने हैं जैसे कि पंचगनी महाराष्ट्र में है, लैंसडाउन आपका उत्तराखंड में है, कलिम्पोंगा पश्चिम बंगाल में है। क्वेश्चन नंबर 24 को देखिएगा, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। जम्पुई हिल्स जो है वो त्रिपुरा में है, नीलगिरी हिल्स झारखंड में पड़ती हैं, पारसनाथ की पहाड़ियां तमिलनाडु में है, मोरनी हिल्स पंजाब में पड़ती हैं। सही क्या है? तो 24 का करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा? ए वाला हो जाएगा, जम्पुई का त्रिपुरा सही है, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। जैसे नीलगिरी तमिलनाडु हो जाएगा, पारसनाथ का झारखंड हो जाएगा और मोरनी हिल्स का हरियाणा राज्य हो जाएगा। तो इसमें जम्पुई वाला जो ऑप्शन है वही एकमात्र सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 25 को देखते हैं। माउंटेन पीक दिया है, स्टेट दिया है, तो अरमाकोंडा राजस्थान में है, धूपगढ़ की चोटी मध्य प्रदेश में है, कलसुबाई जो है ये आंध्र में है और गुरु शिखर महाराष्ट्र में है। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो 25 का करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा हो जाएगा? इसका बी वाला हो जाएगा। धूपगढ़ वाला जो इसमें दिया है ना मध्य प्रदेश, वही एकमात्र सही है। अरमाकोंडा कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है और यहाँ दिया है राजस्थान। पहले धूपगढ़ को आप बाहर कर लीजिए। कलसुबाई का महाराष्ट्र हो जाएगा और गुरु शिखर का राजस्थान हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26 को देखते हैं। इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। पेरियार रिवर जो है ये इस पर बना हुआ है Idukki hydro electric power plant, Narmada पर बना हुआ है इंदिरा सागर, भागीरथी पर बना हुआ है टिहरी डैम। अब इसमें से बताइए कि गलत क्या है। तो 26 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, मतलब इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो कि गलत है, सभी तो सही है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। आयरिश संविधान जो है यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, ये देखिए ये दूसरी चीज आ गई, इसको नहीं देखते हैं, इसमें ये पूछा गया है, सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो इमिसला दर्रा जो है ये श्रीनगर को करगिल और लेह से जोड़ता है, जोजिला जो है ये लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है, बड़ा लाचा दर्रा मनाली को लेह से जोड़ता है और इसमें से कुछ भी जो है वो सही नहीं है, ऐसा दिया हुआ है। इस प्रश्न को देखिएगा, देखिए इसका सी हो जाएगा, सही विकल्प का चयन आपको करना था। तो बड़ा लाचा का सही दिया हुआ है कि मनाली और लेह को ये आपस में कनेक्ट करता है। बाकी जोजिला जो है ये श्रीनगर को करगिल और लेह से जोड़ता है, इमिसला जो है वो लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है और बड़ा लाचा का आपने देख लिया। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, सी वाले ऑप्शन को हमने चुना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 में आपसे ऑड वन को आउट करने के लिए कहा जा रहा है। तो इक्वेडोर जो है ये नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है, बारबाडोसा जो है ये नॉर्थ अमेरिकन है, कोस्टारिका भी नॉर्थ अमेरिकन है, डोमिनिका भी नॉर्थ अमेरिकन है। इसमें से ऑड कौन सा है? तो ऑड इसमें से ए वाला है क्योंकि बारबोसा जो है वो नॉर्थ अमेरिकन है यहाँ आप देख रहे हैं बारबाडोसा असल में है, तो बारबाडोसा या बारबाडोस जो है ये नॉर्थ अमेरिकन है, कोस्टारिका भी नॉर्थ अमेरिकन है, डोमेरिका, डोमिनिका भी है, लेकिन इक्वेडोर को अगर आप देखें तो ये साउथ अमेरिकन कंट्री है, ठीक है, तो इक्वेडोर इसमें से बाहर है, वो गलत है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 में कहा गया कि इनकरेक्ट ऑप्शन को बाहर करिएगा। अब इसमें लोकल विंड्स के बारे में क्वेश्चन दिया हुआ है, तो ब्लिजार्ड जो है ये ठंडी हवा होती है, नॉर्वेस्टर भी ठंडी होती है, मिस्ट्रल भी ठंडी होती है और लेवेंटर भी ठंडी होती है। इसमें से कोई एक गलत है। तो 29 का करेक्ट आंसर क्या होगा? इसमें से बी वाला हो जाएगा। जो नॉर्वेस्टर है वो गर्म हवा होती है, ठीक है, यहाँ पे ठंडी दिया है तो वो गलत है। इसके बाद थर्टी नंबर के क्वेश्चन को देखिए, सहारा मरुस्थल के बारे में दिया है, तो नॉर्थ अफ्रीका से संबंधित है चाड, पश्चिमी अफ्रीका से संबंधित है मोरक्को, इसके अलावा मध्य अफ्रीका में पड़ता है नाइजर और पूर्वी अफ्रीका में पड़ता है इरिथ्रिया। इसमें से सही का चयन आपको करना है, तो सही इसका कौन सा है? डी वाला है। अगर हम नॉर्थ अफ्रीका की बात करें तो यहाँ नॉर्थ अफ्रीका में अल्जीरिया, मिस्र, लीबिया, मोरक्को, सूडान और ट्यूनिशिया आते हैं। और जो वेस्ट अफ्रीका है वहाँ पे माली, मॉरिटानिया, इसके अलावा नाइजर, ये सब आते हैं। मध्य अफ्रीका में अगर देखें तो चाड आता है, पूर्वी अफ्रीका में इरिथ्रिया आता है। तो डी वाला ऑप्शन एकमात्र सही है, बाकी सब गलत है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट में कहा गया कि feature of Indian constitution, joint sitting of two houses of parliament has taken from which of the following country. तो यहाँ कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, वीमर कॉन्स्टिट्यूशन है, ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन है और इसके अलावा एक और है, इसमें नहीं दिया हुआ है। फिलहाल इसमें तीन ही ऑप्शन से काम चल जाएगा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी है, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन कॉन्स्टिट्यूशन से ये जो फीचर है ये हमने बोरो किया है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। थर्टी टू में पूछा जा रहा है कि which of the following state, यहाँ पर देखिए आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन वो चौथा विकल्प दिया है, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। Which of the following states does not comes under the Godavari water dispute, uh, dispute tribunal, when was this tribunal established? ये दो चीजें आपको बतानी है। तो अब इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि गोदावरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल में कौन-कौन से राज्य जुड़े हुए हैं। तो 32 का राइट आंसर ए हो जाएगा। ये देखिए गोदावरी जल विवाद न्यायाधिकरण जो है ये उन्नीस सौ उनहत्तर में स्टैब्लिश होता है। महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और उड़ीसा, ये सब राज्य जो है इससे कनेक्टेड हैं। तो इसका ए वाला ऑप्शन परफेक्ट हो जाएगा, केरला इससे बाहर है। क्वेश्चन नंबर 33 को देखते हैं। इसमें पूछा गया कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत मिजोरम राज्य के संबंध में स्पेशल प्रोविजन है। तो मिजोरम राज्य के बारे में स्पेशल प्रोविजन हमें कहाँ दिखाई देते हैं? इसमें से आप देखिए 371 जी में दिखाई देते हैं, तो बी वाला जो ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद 34 को देखते हैं, कौन सा 1976 में सामुदायिक विकास और पंचायती राज पर गठित एक समिति के अध्यक्ष थे? इसमें से नाम आप देखें तो 34 का डी हो जाएगा। ये दया चौबे वाला जो इसमें ऑप्शन है ना, श्रीमती दया चौबे, यही इसमें सही है। सामुदायिक विकास और पंचायती राज पर गठित समिति की ये अध्यक्षा थी। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन से वर्ष उन्नीस से छाछठ के दौरान गठित ग्रामीण नगरीय संबंध समिति के अध्यक्ष थे?
तो इसका अगर आप इसमें विकल्प देखें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये एपी जैन थे, ठीक है, उन्नीस से लेकर छाछठ तक ये रिलेशनशिप कमेटी जो है इसको डेवलप किया जाता है। तो एपी जैन का इसमें नाम आता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को देखते हैं। इसमें कहा गया कि निम्नलिखित में से गलत विकल्प का आपको चयन करना है तो कुछ आर्टिकल्स दे रखे हैं और उससे उनका संबंध मतलब क्या प्रोविजन उसके अंदर है। तो टू फोर्टी थ्री ए जो है उसमें ग्राम सभा है टू फोर्टी थ्री डी में कंपोजिशन ऑफ़ पंचायत है। इलेक्शन टू द पंचायत ये टू फोर्टी थ्री के में दिखाई देता है। कौन सा इसमें से इनकरेक्ट है? तो थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो 243 डी जो दिया है, उसकी जगह पे होना चाहिए था 243 सी, जिसमें कि पंचायतों के गठन की बात की गई है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 में कहा गया कि बोडो, मैथिली, संथाली, डोंगरी, ये जो भाषाएँ हैं, इनको किस संशोधन के द्वारा संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें डाला गया? तो क्वेश्चन नंबर 37 का ए हो जाएगा। ये बानवेवा संशोधन था 2003 में होता है, ठीक है? 92 नंबर का अमेंडमेंट था। क्वेश्चन नंबर 38 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 में आपसे पूछा गया है कि यहाँ देखिए, निम्नलिखित में से गलत विकल्प कौन सा है? तो भाग नौ में पंचायतें, भाग पंद्रह में निर्वाचन, भाग दस में अनुसूचित जाति, जनजाति क्षेत्र और नगर पालिकाएँ जो है वो भाग नौ बी में है, ऐसा दिया है। गलत क्या है इसमें से? तो गलत इसका डी वाला है। यहाँ देखिए अगर आप तो भाग नौ ए में नगर पालिका का उल्लेख है और यहाँ नौ बी दे रखा है तो यही गलत हो गया है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में आपको करेक्ट ऑप्शन बाहर करना है तो फिफ्टी फाइव में राष्ट्रपति क्या टर्म ऑफ़ ऑफ़िस हम देखते हैं। और manner of election of president ये हम लोग देखते हैं आर्टिकल 56 में qualification of for election as president ये जो क्वालिफिकेशन का मामला है ये 58 में दिखाई देता है। अब इसमें से बताइए करेक्ट कौन सा है? तो करेक्ट इसका सी वाला है, बाकी सब गलत है। 55 नंबर का जो आर्टिकल है उसमें इलेक्शन का जो मैनर है वो देखते हैं। और पदावधि को किसमें देखते हैं? 56 में देखते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं मतलब उल्टा हो गया है ऊपर नीचे वाला, सिर्फ़ इसका सी वाला सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी को देखते हैं। गलत विकल्प का चयन करना है, संविधान सभा की समितियों के बारे में दिया हुआ है। तो संघ शक्ति समिति जो है, इसके अध्यक्ष doctor Rajendra Prasad, union constitution committee के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी जो है, इसके अध्यक्ष सरदार पटेल और ड्राफ्टिंग कमेटी के बी आर अंबेडकर. अब इसमें से गलत क्या है? तो गलत इसका ऊपर वाला है, संघ शक्ति समिति यानी यूनियन पावर कमेटी के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। तो इसका जो ए वाला ऑप्शन है वही गलत है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 में कहा गया कि इलेक्ट्रोस्कोप की खोज करने वाले फ्रेडरिक बैंटिंग थे। थॉमस एडिसन ने ग्रामोफोन खोजा था, हाइड्रोजन की खोज विलियम गैल्ब्रेथ ने की थी और इंसुलिन को खोजने वाले कौन थे? कैवेंडिश थे। अब इसमें आप बताइए कि सही क्या है। तो 41 का बी हो जाएगा, ग्रामोफोन के खोजकर्ता थॉमस अल्वा एडिसन थे, यही वाला सही है। बाकी अगर आप देखें तो इलेक्ट्रोस्कोप को खोजने वाले गिलबर्ट थे, कैवेंडिश ने हाइड्रोजन की खोज की थी और बैंटिंग ने इंसुलिन नाम के हार्मोन को खोजा था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 42 को देखिएगा, किस कांच को बनाने में पोटेशियम ऑक्साइड, बेरियम ऑक्साइड और सिलिका का इस्तेमाल किया जाता है। और 42 का राइट आंसर इसमें से डी वाला हो जाएगा, क्राउन ग्लास होता है जिसमें कि पोटेशियम ऑक्साइड, बेरियम ऑक्साइड और सिलिका इस्तेमाल होता है।
तो क्राउन कांच हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद मेटल दिया है और ओर दिया हुआ है, यहाँ लेड है तो लेड का ओर क्या है? गैलेना है, मरकरी का सिनेबार है, जिंक का कैलामाइन है और निकिल का मिलेराइट है। अब इसमें आप देखकर बताएँ सही क्या है। तो 43 का सी वाला हो जाएगा, ठीक है। जिंक का जो कैलामाइन दिया है वो परफेक्ट है, बाकी जितने हैं उसमें गड़बड़ी है। जैसे कि लेड का क्या है? गैलेना है, मरकरी का सिनेबार है और निकल का मिलेराइट। तो ये हमने देखा, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं। इसमें वैसे अगर देखा जाए तो जितने हैं वो सभी सही दे रखे हैं, ठीक है। जितने यहाँ पे दे, दिए हुए हैं वो सभी सही हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि सही गलत अलग से किया जा सके। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 44 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि कौन सा विकल्प नीचे दिए गए, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना इसे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा इसमें से संबंधित नहीं है। तो पहले सेंटेंस को देख लेते हैं। These metal only react with acid to displace hydrogen gas and form hydroxide. तो ये किस तरह का मेटल होता है? क्रोमियम है, निकल है, कोबाल्ट है, कैडमियम है। 44 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। Iron, cadmium, cobalt, nickel, tin और लेड, ये धातुएँ केवल अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस को विस्थापित करती हैं और हाइड्रोक्साइड बनाती हैं। तो इस हिसाब से क्रोमियम को इसमें चुन लेंगे, ठीक है। क्रोमियम को इससे बाहर कर लेंगे, जो कि इससे संबंधित नहीं है वो तलाशना था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 45। इसमें से आपको देखना है कि सोडियम का निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक रोगाणुरोधक और अग्निशामक के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो 45 का राइट आंसर क्या होगा इसमें से? बी वाला हो जाएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 में कहा गया कि इनकरेक्ट ऑप्शन को तलाशिए। तो जर्मन सिल्वर, इसमें कॉम्बिनेशन होता है कॉपर, जिंक और निकल का। रोल्ड गोल्ड में कॉपर और एल्यूमिनियम मिलाया जाता है। मैग्नेलियम में एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम होता है और इसमें से कोई भी सही नहीं है ऐसा भी दिया है। आ, कोई भी गलत नहीं है ऐसा दिया है, क्योंकि यहाँ गलत पूछ रहा है, तो इसका मतलब ये होगा कि आप सही जितने हैं सभी को सही मान रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 46 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि इसमें जितने हैं सभी सही हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए इसमें से कोई नहीं का विकल्प चुनेंगे ताकि कुछ भी इनकरेक्ट न रहे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 47 को देखते हैं। कौन सी उत्कृष्ट गैस का इस्तेमाल कैंसर के उपचार में तथा फाइव क्लोरो फाइव फ्लोरोरॉक्सिन नाम की औषधि के उपचार में औषधि के निर्माण में किया जाता है? इसमें आप देखकर बताएँ। तो ऑर्गन गैस है, नियॉन है, जिनॉन है, क्रिप्टान है। अब 47 का करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? सी वाला हो जाएगा। जिनॉन गैस जो है वो कैंसर के उपचार में और फाइव फ्लोरो ये आप देख रहे हैं फ्लोरोरॉक्सिल नाम की जो औषधि है उसके निर्माण में इस्तेमाल होती है। तो जिनॉन गैस यहाँ पर यूज होती है और इसे सी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 में कहा जा रहा है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के अध्ययन में निम्नलिखित में से किस रेडियो एक्टिव समस्थानिक का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, फास्फोरस 32 इसमें यूज किया जाता है, ठीक है, फास्फोरस 32 का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49 में कहा गया कि कौन से कार्बन कार्बनिक यौगिक का उपयोग फिन, फिनोलिक रॉड में, माफ कीजिएगा, फिनोलिक रॉल में किया जाता है। रॉल का मतलब यहाँ पे रेजिन से है, तो इसमें आप देखकर बताएँ।
किसका इस्तेमाल किया जाता है? एस्पिरिन यूज होता है, यूरोट्रोपिन होता है, नेप्थलीन होता है या फिर नॉन ऑफ दीज भी दिया हुआ है। फिलहाल क्वेश्चन नंबर 49 का राइट आंसर बी हो जाएगा। यूरोट्रोपिन का जो मूल इस्तेमाल है वो इसमें किया जाता है, फिनोलिक रॉल के इस्तेमाल में, मतलब निर्माण करने में किया जाता है। तो यूरोट्रोपिन इससे बाहर कर लेंगे। बी वाले ऑप्शन को देखा। इसके बाद 50 नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, इसमें सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो करेक्ट ऑप्शन देखिएगा, विटामिन बी फाइव जो है इससे, इसकी कमी से मसूड़ों में सूजन हो जाती है, बी सिक्स की कमी से पेरेस्टेशिया हो जाता है, और एनीमिया जो है ये विटामिन सी की कमी से होता है, विटामिन डी की कमी से ऑस्टियोमेलेशिया हो जाता है। इसमें से करेक्ट कौन सा है? केवल डी वाला है, ऑस्टियोमेलेशिया और विटामिन डी, बाकी जितने हैं वो गलत है। विटामिन बी फाइव की कमी से पेरेस्टेशिया हो जाता है, यही एकमात्र सही था। और विटामिन बी सिक्स की कमी से एनीमिया हो जाता है, विटामिन विटामिन सी जो है उसकी कमी से मसूड़ों में सूजन, स्कर्वी रोग हो जाता है। इसके बाद 51 को देखते हैं, इसमें आपको करेक्ट ऑप्शन बाहर करना है। तो गुजरात ये जिंजर के प्रोडक्शन में फर्स्ट है, मतलब टॉप पर है। उसके अलावा आंध्र जो है वो जीरा के उत्पादन में, राजस्थान लहसुन के उत्पादन में और असम अंडे के उत्पादन में। करेक्ट ऑप्शन इसमें से आपको चुनना है। देखिए 51 का राइट आंसर सी हो जाएगा, मतलब इसमें राजस्थान और लहसुन वाला ठीक दिया है। असम जो है वो जिंजर यानी अदरक के उत्पादन में नंबर वन है, गुजरात जीरा के प्रोडक्शन में और आंध्र जो है वो अंडे के प्रोडक्शन में। इसमें एकमात्र राजस्थान वाला ही सही दिया था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 में आपसे कहा जा रहा है कि तीन जो केसर उत्पादक देश हैं टॉप थ्री, उनके बारे में सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो स्पेन पहले नंबर पर है, उसके बाद ईरान है, फिर अफगानिस्तान है। तो करेक्ट आंसर फिर क्या होना चाहिए? ए वाला होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 53 को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो सेंट्रल टोबैको रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है ये राजमुंदरी में है, central plantation crop research institute जो है ये कासरगोड में है, central institute of research on buffalo ये करनाल में है और नॉन ऑफ दीज भी दिया है। गलत क्या है बताइए? तो इसमें अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। मतलब इसमें central institute for research on buffalo यही वाला जो है इसमें एकमात्र इनकरेक्ट ऑप्शन है। करनाल नहीं होगा, वहां पे क्या होना चाहिए? हिसार होना चाहिए। है हरियाणा में ही लेकिन हिसार में है। तो इसे आपने देखा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 54 को देखेगा, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. अब इसमें आपको कहा है कि fact related to desert soil, desert soil के बारे में दिया है। तो यह पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली मिट्टी है और इसमें प्रचुर मात्रा में एल्यूमिनियम और फास्फोरस पाया जाता है। और साथ में यह जो मिट्टी है इसमें ऑर्गेनिज्म और जो नाइट्रोजन की मात्रा होनी चाहिए उसका अभाव पाया जाता है और कुछ कुछ भी इसमें से सही नहीं है ऐसा दिया हुआ है। अब इसमें आप बताइए कि इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। अब देखिए इसमें नॉन ऑफ दीज को अगर आप चुनिएगा तो इसका मतलब है कि कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि यहाँ गलत चुनना है आपको। तो 54 का राइट आंसर फिर क्या होगा? इसमें से बी वाला हो जाएगा, ठीक है। इस मृदा में एल्यूमिनियम और फास्फोरस की प्रचुरता पाई जाती है, इसमें लवण और फास्फोरस की प्रचुरता पाई जाती है, जबकि जीवांश और नाइट्रोजन का अभाव होता है। तो इसमें से बी वाला ऑप्शन जो है वो गलत है, इसे आपने देखा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं जो कि है 55 और इसमें कहा जा रहा है कि सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. 2011 जो है ये इंटरनेशनल ईयर ऑफ फॉरेस्ट था, 2015 इंटरनेशनल ईयर ऑफ सॉइल था, 2008 जो था ये इंटरनेशनल ईयर ऑफ पोटैटो था। अब इसमें से आप देखकर बताएं तो पचपनवा जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नॉन ऑफ दीज, कुछ भी गलत नहीं है, जितना है वो सभी सही है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 56। 56 में कहा जा रहा है कि टमाटर में लाल रंग ये कैप्सेंथिन की वजह से होता है, बादाम की जो कड़वाहट होती है वो एमेगडोलिन की वजह से होती है, प्याज में लाल रंग ये एंथोसाइनिन की वजह से होता है। नॉन ऑफ दीज का ऑप्शन दिया है। देखिए 56 का करेक्ट आंसर क्या होगा, ए वाला हो जाएगा। मतलब टमाटर में लाल रंग होता है कैप्सेंथिन की वजह से, जो ये दिया है ना ये गलत है। लाइकोपिन की वजह से होता है, ये आप सभी जानते हैं, तो ये वाला गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 57 को देखते हैं। क्रॉप दिया है और ओरिजिनल प्लेस दिया हुआ है। तो ज्वार का जन्म स्थान चीन है, बाजरे का जन्म स्थान भारत है, गेहूँ का जन्म स्थान मिडिल मिडिल एशियन कॉन्टिनेंट है, मतलब मध्य एशिया में है, और जौ का जन्म स्थान क्या है, अफ्रीका। अब इसमें आप देखिए कि सही कौन सा है, तो सही इसका एकमात्र सी वाला है, जो गेहूँ का मध्य अफ्रीका दिया है, माफ कीजिएगा मध्य एशिया दिया हुआ है, वो सही है। बाकी जितने हैं वो सब गलत हैं। जैसे कि ज्वार का जन्म स्थान गेहूँ वाला सही दिया था, ज्वार का जन्म स्थान क्या है, भारत है, बाजरे का जन्म स्थान अफ्रीका है और जौ का चीन है। इसके बाद 58 को देखते हैं। करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है तो एरोपोनिक्स में विशेष प्रकार के पौधे और झाड़ियां उगाए जाते हैं, मेरी कल्चर में समुद्री जीव उगाए जाते हैं, मतलब पैदा किए जाते हैं, पाले जाते हैं, और अरबोली कल्चर, अरबोरी कल्चर जो होता है उसमें शहतूत उगाया जाता है। मोरी कल्चर में जितने भी पौधे होते हैं उनको हवा में उगा लेते हैं, मतलब मिट्टी के बिना। तो इसमें आप बताइए कि सही क्या है। देखिए 58 का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी वाला हो जाएगा। मतलब मेरी कल्चर जो है यहाँ दिया हुआ है, इसमें समुद्री जीवों के उत्पादन की क्रिया को हम देखते हैं, यही एकमात्र सही है। अरबोरी कल्चर में झाड़ी वृक्ष वगैरह उगाते हैं और मोरी कल्चर में शहतूत की खेती करते हैं, और एरोपोनिक्स में जो मिट्टी के बिना खेती होती है, मतलब पानी या किसी अन्य सहायता से हवा में पौधे उगाने वाला, उसको करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 59 में कहा गया कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन और कंट्री दे रखा है, इसमें से बताइए कि सही कौन सा है। तो यहाँ पर रोका कृषि है, कोनुको है, इसके अलावा तुंग्या है। तो यहाँ आप देखें कि रोका कृषि जो है वो म्यांमार से जुड़ी हुई है और कोनुको जो है ये ब्राजील से जुड़ी हुई है, तुंग्या जो है ये वेनेजुला से और लदांग जो है वो इंडोनेशिया से, इस प्रकार से दिया है। इसमें से आप बताएँ कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन का सही कौन सा है। तो इसका डी हो जाएगा। लदांग जो है उसका संबंध इंडोनेशिया से है, परफेक्टली ये मैच है। बाकी जो है जैसे रोका जो है वो ब्राजील की है, कोनुको वेनेजुला की है और तुंग्या जो है वो म्यांमार की है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी को देखते हैं। इनकरेक्ट ऑप्शन को आपको बाहर करना है। तो वीट में आभासी कंड रोग लगता है, चने में उकठा रोग लगता है, तंबाकू में पर्ण कुंचन लगता है। अब इसमें से कुछ भी जो है वो गलत नहीं है, ऐसा भी कहा है। तो इसका ए वाला गलत है, ऊपर वाला। धान में लगता है आभासी कंड, गेहूँ में नहीं लगता है, तो ये पैडी का रोग है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 61 में पूछा गया है कि करेक्ट कौन सा है। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का के द्वारा पब्लिश की जाने वाली जो रिपोर्ट है वो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट है। विश्व बैंक जो है ये वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट को जारी करता है और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट को जारी करता है। अब इसमें आप बताएँ कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो 61 का राइट आंसर क्या होगा, सी वाला हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन जो है ये वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट को जारी करता है, विश्व बैंक जो है ये वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट को जारी करता है और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है ये वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट को जारी करता है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो सी वाला ऑप्शन हमारा परफेक्ट है, जो कि सही है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, सही विकल्प का आपको चयन करना है। धन शोधन निवारण अधिनियम 2004 का है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम जो है ये उन्नीस सौ बानवे का है। बैंकिंग लोकपाल योजना ये 2005 की है, सही क्या है आप बताइए। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। जो securities and exchange board of India act है वो 1992 का है, सेबी वाला वो सही दिया है, बाकी जितने हैं वो गलत है। ये धन मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट जो आप देख रहे हैं ना ये 2002 का है, और बैंकिंग लोकपाल वाला जो है ये असल में ओम्बुड्समैन स्कीम इसको कहा जाता है, 2006 की है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 63 में कहा जा रहा है कि इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो नागालैंड का मोत्सु महोत्सव है, तमिलनाडु का कौन सा है, नटंजलि महोत्सव है, तेलंगाना का कौन सा है तो बथुकम्मा है, और चपचार कुट कहाँ का है, मेघालय का है। अब इसमें आप देखकर बताएँ कि गलत कौन सा है। तो देखिए तिरसठवां जो आप देख रहे हैं ना इसका डी वाला हो जाएगा। चपचार कूट महोत्सव ये कहाँ का है, मिजोरम का है, मेघालय का नहीं है, और इसीलिए इस डी वाले ऑप्शन को चुनते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 64 में पूछा गया कि गलत कौन सा है बताइए। तो तिकिर लोकगीत जो है ये त्रिपुरा का है, पंडवानी छत्तीसगढ़ का है, पोवाड़ा जो है वो महाराष्ट्र का है, और ओवी लोक जो है ये महाराष्ट्र गोवा दोनों का है। गलत क्या है? तो 64 का राइट आंसर इसमें से कौन सा हो जाएगा, ए वाला हो जाएगा। पंडवानी लोकगीत जो आप देख रहे हैं वो छत्तीसगढ़ का है, ठीक है, ठीक है, लेकिन इसमें जो तिकीर आप देख रहे हैं ना, तिकीर ये असम का है, असम राज्य से इसका संबंध है, और यहाँ पर दे रखा है त्रिपुरा, तो इसको बाहर कर लेते हैं, यही वाला इसमें एकमात्र गलत है, इनकरेक्ट चाहिए था, बाकी सब तो सही दिया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 65 को देखते हैं, यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन आपको, ऑप्शन आपको बताना है। तो पहली जो कन्नड़ मूवी थी उसका नाम था सती सुलोचना, पहली जो असमिया फिल्म थी उसका नाम था जॉय मोती, और पहली जो गुजराती फिल्म थी उसका नाम था नरसिंह मेहता, वैसे ही सीता विवाह ये पहली उड़िया फिल्म थी। अब इसमें आप बताएँ गलत कौन सा है। तो 65 में कुछ भी उत्तर सही नहीं है क्योंकि जितना दिया है वो सभी सही है, ठीक है, मतलब इसमें गलत खोजना था ना, तो सभी सही दिया है, कुछ भी गलत नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छाछठवें को देखते हैं, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। तो चकबंदी प्लान जो है ये यूपी के संबंध में है। चकबंदी प्लान आता है 1954 में, ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना 2009 की है, ऊर्जा शहर योजना 2006 की है, और गलत क्या इसमें से है ये बताइए। तो देखिए छाछठवां जो है इसका सी हो जाएगा। ऊर्जा शहर योजना का जो समय है ना वो 2008 का है, न कि 2006 का, तो यहाँ पर 2008 होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 67 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड जो है इसका क्षेत्र है आगरा, और निर्यात निगम लिमिटेड का लखनऊ, जबकि चर्म विकास विपणन लिमिटेड जो है ये कानपुर में है, ऐसा दिया है। सही क्या है आपका? तो सही इसका बी वाला है, ठीक है, बी वाला यानी उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेड, ये वाला जो है लखनऊ से सही मैच है। बाकी जो है उसमें लघु उद्योग निगम लिमिटेड जो है ये इसका कानपुर में है, और चर्म विकास और विपणन वाले का जो है वो आगरा में है। इस प्रकार से होगा। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा होना चाहिए, बी वाला होना चाहिए। इसके बाद चलते हैं अगले वाले प्रश्न की ओर, यानी अड़सठवें की ओर। स्कूटर्स इंडिया लिमिटेड बाराबंकी में इसका जो क्षेत्र है वो है, और इंडियन पॉलीफाइबर्स लिमिटेड का मोदी नगर बरेली में है। कृत्रिम रबर कारखाना लखनऊ में है, और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड का जो क्षेत्र है वो गाजियाबाद है। अब इसमें आप बताएँ करेक्ट कौन सा है। तो 68 जो आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा होगा, डी वाला हो जाएगा। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड वाला जो इसमें गाजियाबाद दिया है ना वो सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर उनहत्तरवें को देखते हैं, arrange the following in chronological order.
तो अब इसे आप देखिएगा, इसमें उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम लिमिटेड है, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय है, उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार है और इनकी लोकेशन दी हुई है। कालानुक्रम आपको व्यवस्थित करना है। तो देखिए चलचित्र निगम लिमिटेड का 1975 है, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ वाले का उन्नीस सौ सत्तावन है और राजकीय अभिलेखागार प्रयागराज का क्या है 1947 है। तो इसका करेक्ट जो अरेंजमेंट है वो ए वाला हो जाएगा। इसके बाद सत्तरवें प्रश्न को देखते हैं, इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। और इसमें अगर आप देखें तो गोविंद बल्लभ पंत राजकीय सामाजिक विज्ञान संस्थान ये प्रयागराज में है। Central pulp and paper research institute ये सहारनपुर में है। भारतीय कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईसीटी जो है ये भदोही जिले में है। और बीबी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान जो है ये मेरठ में है, ऐसा दिया हुआ है। अब इसमें आप बताइए गलत क्या है, तो गलत इसका कौन सा होगा, डी वाला हो जाएगा। ये जो राष्ट्रीय श्रम संस्थान आप देख रहे हैं ना, इसकी लोकेशन नोएडा में है, बाकी जितने हैं वो सही हैं, तो ऊपर वाले जो तीन दे रखे हैं उनको भी ध्यान दीजिएगा। इसके बाद 71 को देखते हैं, how many number of sanctuary towns are there in India as per per the census of 2011। अब इसमें आप देखें कितने हैं ऐसे सिचुएटरी टाउन, तो क्वेश्चन नंबर 71 का सी हो जाएगा 4041। इसके बाद 72 को देखिए, इसमें भी सेंसस का ही डाटा यूज किया गया है। तो कहा जा रहा है कि टॉप टू जो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाले केंद्र शासित प्रदेश हैं उनको आपको इसमें से सेलेक्ट करना है। तो देख लीजिए कौन से होंगे। देखिए 72 का डी हो जाएगा, दादरा नगर हवेली और दमन दीव, ठीक है, ये दोनों। तो इसमें आपने देखा दादरा नगर हवेली और दमन दीव, हालांकि अब दोनों एक हो गए हैं, लेकिन ये 2011 की बात है। 73 को देखिए, इसमें कहा गया कि which of the following state और union territory had the lowest literacy rate as per data of census 2011। तो अब इसमें आप देखकर बताएं, और देखिए 73 का करेक्ट आंसर क्या होगा, ए वाला हो जाएगा। देखिए इसमें ए वाला ऑप्शन यानी दमन दीव को बाहर करना पड़ेगा, ठीक है, लोवेस्ट लिटरेसी रेट की बात हो रही है। वैसे अगर देखा जाए तो मिजोरम में 91.3 परसेंट है, गोवा में 88.7 परसेंट है, त्रिपुरा में 87 है और दमन दीव में कितना है, 87.1 है। इस हिसाब से हमने देखा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 74 में कहा गया कि करेक्ट ऑप्शन को बाहर करिए। तो सबसे उत्तरी जिला उत्तर प्रदेश का बलिया है, ठीक है, सबसे दक्षिणी जो है वो सहारनपुर है, सबसे पूर्वी जो है वो सोनभद्र है, सबसे पश्चिमी शामली है। इसमें से बताइए कि सही कौन सा है। तो 74 का करेक्ट आंसर क्या होगा, फिर डी वाला हो जाएगा। इसमें सही कौन सा है, सबसे पश्चिमी जिला जो है वो शामली है, यही वाला इसमें सही है। सबसे उत्तरी कौन सा है, सहारनपुर है, सबसे दक्षिणी सोनभद्र है, सबसे पूर्वी बलिया है और सबसे पश्चिमी जिला जो है वो शामली है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75 में कहा गया कि कौन सा जिला न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या वाले चार जिलों के अंतर्गत नहीं आता है। अब इसमें आप देखकर बताएं, तो इसमें से अगर आप देखें तो बागपत बाहर हो जाएगा, बाकी जो गौतम बुद्ध नगर है उसके बाद महोबा रहेगा, फिर हमीरपुर, फिर चित्रकूट, लेकिन बागपत इसमें से बाहर है। 76 को देखते हैं, कौन सा जिला सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाले तीन जिलों के अंतर्गत नहीं आता है। 76 को देखिएगा और बताइए। तो देखिए छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा, सी वाला हो जाएगा।
मेरठ, ठीक है, गाजियाबाद, उसके बाद लखनऊ, फिर कानपुर, फिर आगरा, फिर तब मेरठ आएगा। और इसमें सिर्फ तीन ही की बात हो रही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 77 को देखें, कौन सा जिला सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाले पाँच जिलों के अंतर्गत नहीं आता है? अब इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा बदायूं, बाकी जैसे आप देखें सोनभद्र, उसके बाद फिर बलिया, फिर देवरिया, फिर कुशीनगर, फिर ललितपुर। उसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 78 में कहा गया कि एक जिला एक उत्पाद योजना से संबंधित गलत विकल्प का आप चयन कीजिएगा। तो शामली का है मेटल क्राफ्ट, पीलीभीत का है लौह कला, मुरादाबाद की बांसुरी और लखीमपुर खीरी का जनजातीय शिल्प। तो आप बताएँ कि इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है? और 78 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। देखिए इसमें से इनकरेक्ट आपका लखीमपुर खीरी वाला है, लखीमपुर खीरी का ट्राइबल क्राफ्ट है, ठीक है, यहाँ पे आप देखें, और वही एकमात्र सही दिया है, बाकी जितने हैं उनमें गड़बड़ है, ठीक है। तो इसमें यह पूछना चाहिए था कि सही कौन सा है, तो सही इसका जो है एकमात्र डी वाला है, यही लखीमपुर खीरी वाला। बाकी शामली को देख लीजिए, शामली का लौह कला है, पीलीभीत का बांसुरी है, मुरादाबाद का धातु शिल्प है। इसके बाद अगले वाले को देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 79, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के बीच में विस्तारित जो घास का मैदान है उसको क्या कहा जाता है? तो यहाँ कैंपोस आप देख रहे हैं, सवाना है, लानोज है, प्रेयरीज है, कौन सा होगा? तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा सवाना, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, question number 80, which of the following convention protocol has come into force in year 2005? Stockholm convention है, वियना कन्वेंशन है, क्योटो प्रोटोकॉल है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, कौन सा होगा? तो सी वाला हो जाएगा क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल जो है इसमें से शामिल होगा। 2005 में यही लागू हुआ था, बाकी सबकी डेट अलग है। क्वेश्चन नंबर 81 को देखते हैं, यहाँ एनिमल दिया है और आईयूसीएन में उनकी जो कैटेगरी है वो दे रखी है। तो नीलगिरी ताहर जो है ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, पिग्मी हॉक जो है वो भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। सेम कंडीशन जो है वो बंगाल फ्लोरिकन की है और वल्चर की भी वही कंडीशन है। तो बताइए कि इसमें से ऑड वन कौन सा है? अब इसमें अगर आप देखें तो ऊपर वाला यानी नीलगिरी ताहर वाला जो है यही इसमें से अलग है। कैसे? तो एकमात्र नीलगिरी ताहर जो है वो इंडेंजर्ड है, बाकी जितने आप देख रहे हैं वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, यानी बहुत बुरी स्थिति में है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 82, इसमें कहा जा रहा है कि Uttar Pradesh rank second in production of which of the following crop. अब इसमें मशरूम, मीट, इसके अलावा टोटल फूड ग्रेन भी दे रखा है, बॉटल गार्ड भी दिया हुआ है। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा फिर? 82 को आप देख रहे हैं, इसमें से बी वाला ऑप्शन सही होगा, मीट, ठीक है। मांस के उत्पादन में यूपी जो है वो रैंक सेकेंड मतलब दूसरे स्थान पर है, इसमें आपने देखा, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, माफ कीजिएगा इसमें 82 का जो करेक्ट आंसर है ये आंसर सही नहीं दिया है। मीट के प्रोडक्शन में यूपी का नंबर वन है और इसके अलावा आप जानते हैं कि टोटल ग्रेन प्रोडक्शन में भी यूपी जो है वो नंबर वन है और मशरूम के उत्पादन में भी उत्तर प्रदेश का पहला स्थान ही है, ठीक है। ये तीन तो टॉप पोजीशन पे है यूपी, लेकिन बॉटल गार्ड के मामले में यूपी का जो है वो सेकंड पोजीशन है। इसमें पहले स्थान पर कौन है? बिहार राज्य, लौकी के उत्पादन में।
तो ये वाला डी वाला ऑप्शन इसका सही होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद चलते हैं तिरालीस, तिरासीवें प्रश्न की ओर। इसमें कहा जा रहा है कि प्याज के उत्पादन में पहले स्थान पर कौन है, तो प्याज के उत्पादन में फतेहपुर है। यहाँ पे लहसुन नहीं दिया है कि आप मैनपुरी को चुनेंगे, यहाँ फतेहपुर होगा। इसके बाद 84 को देखते हैं। यहाँ बजट के अकॉर्डिंग आपको बताना है कि किस योजना के लिए सबसे ज्यादा धनराशि का आवंटन किया गया है। यहाँ विंध्याचल और नैमिषारण्य स्थलों के विकास के लिए विंध्य कॉरिडोर बन रहा है और उसके लिए, या फिर अभ्युदय योजना के लिए, या फिर पालनहार योजना के लिए, या चित्रकूट में पर्यटन परियोजनाओं के विकास के लिए। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला होगा, ठीक है। इसमें से विंध्याचल और नैमिषारण्य जो क्षेत्र था, मतलब उसके स्थलों के विकास के लिए, मतलब विंध्य पर्वत का जो उत्तर प्रदेश वाला इलाका है उसके लिए 30 करोड़ रुपए का पूरा आवंटन हुआ है। काफी महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है विंध्य कॉरिडोर। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 85 को देख लेते हैं। इसमें कहा गया कि उत्तर प्रदेश के ऐसे किसान जिनकी दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है उन्हें मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के अंतर्गत कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, 5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। इसके बाद 86 को देखते हैं। Recently two benches of India, यहाँ आप देखें, recently two beaches of India Kovalam and Eden have been awarded the blue flag certification. In which of the following state or union territory are they located? ये जो दो बीचेस हैं इनका नाम आप देख रहे हैं, कोवलम और ईडन, इन्हें ब्लू फ्लैग प्रमाणन मिला है। तो ये किस प्रदेश में स्थित है? दो अलग-अलग प्रदेशों के नाम यहाँ दे रखे हैं। 86 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा। ये तमिलनाडु और पुडुचेरी के दो तट हैं, इन्हें आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, कोवलम वाला जो है वो तमिलनाडु का है और इसमें से जो ईडन आप देख रहे हैं वो पुडुचेरी का है। इसके बाद 87 में पूछा गया कि किस संगठन ने अभी हाल फिलहाल में वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए भारत के विकास अनुमान को मामूली रूप से घटाकर 9.7 फीसदी कर दिया है। तो ये डी वाला हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और विकास संगठन का ये काम है, मतलब organisation for economic and economic cooperation and development, D वाले ऑप्शन को चुना। इसके बाद 88 को देख लेते हैं। According to recently released report by the UK's Department of International Trade, India could become the world's third largest importer by, अब यहाँ पे कौन से साल से, तो 2030 दिया है, 2040, 2050, कौन सा? देखिए क्वेश्चन नंबर 88 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वाला, मतलब 2050 तक। ये ब्रिटेन का है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार विभाग, उसके द्वारा रिपोर्ट जारी की गई है 2050 तक। इसके बाद नवासी को देखते हैं, इसमें कहा गया कि सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। तो इंडिया की रैंक है 48 किसके मामले में? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021 की बात हो रही है, तो भारत का उसमें 48वां स्थान है। पहला स्थान स्विट्जरलैंड का है, दूसरा स्थान यूनाइटेड स्टेट का है और थर्ड पोजीशन पर है स्वीडन। अब इसमें आप बताइए कि सही क्या है। तो 89 का बी वाला हो जाएगा। भारत की रैंक 46वीं है, पहली रैंक पे स्विट्जरलैंड है, दूसरे रैंक पे स्वीडन है, थर्ड पे कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखें तो बी वाला ऑप्शन परफेक्ट है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न यानी 90 नंबर पर, और उसमें कहा गया कि फिनो पेमेंट्स बैंक के पहले ब्रांड एम्बेसडर के तौर पे किसे अपॉइंट किया गया है और कौन से मंत्रालय की पहल है, एक पहल, ठीक है, ये अभियान है। तो बताइए इसमें दोनों एक साथ। देखिए 90 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें फिनो पेमेंट्स बैंक होगा, जिसने कि अपने ब्रांड एम्बेसडर को ब्रांड एम्बेसडर के तौर पे नियुक्त किया है। तो यहाँ बैंक का नाम दे दिया है, हो सकता है बैंक का नाम भी पूछ ले, तो वो आपको याद होना चाहिए। पंकज त्रिपाठी जी को दो साल के लिए ये जो बैंक है फिनो पेमेंट्स, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो यहाँ पंकज त्रिपाठी का नाम याद रखिएगा। और कानून और न्याय मंत्रालय जो है यानी ministry of law and justice, उसके द्वारा ये पहल लॉन्च की गई है, जिसका नाम खुद ही है एक पहल। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 में कहा गया कि हाल ही में किसे हांगकांग और शंघाई बैंकिंग कॉरपोरेशन एशिया इकाई के एक स्वतंत्र निदेशक के तौर पर नियुक्त किया गया है। इसमें आप व्यक्ति का नाम देखें तो इसका डी हो जाएगा। रजनीश कुमार जो है उन्हें अभी हाल फिलहाल में हांगकांग और शंघाई बैंक कॉरपोरेशन एशिया इकाई के स्वतंत्र निदेशक के तौर पे चुना गया है। तो इसमें से करेक्ट आंसर फिर कौन होना चाहिए? कोई भी नहीं, क्योंकि नाम ही नहीं दिया है। इसके बाद 92 को देखते हैं। इसमें पूछा गया है कि किस बैंक ने अपना डिजिटल पेपरलेस समाधान आनंदा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है और प्रख्यात किस भाषा के लेखक बुद्धदेव गुहा का भी हाल फिलहाल में देहावसान हो गया, ये दो चीज। तो इसका सी वाला चुन लेते हैं, भारतीय जीवन बीमा निगम और साथ में बंगाली। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 93 में कहा गया कि किस देश की सशस्त्र सेना ने साझा भाग्य 2021 एक बहुराष्ट्रीय शांति रक्षा अभ्यास में भाग लिया। ये कौन से देश की सेना थी आप बताइए। तो पाकिस्तान, मंगोलिया, थाईलैंड इसमें दिया हुआ है, बताइए कौन सा होगा। डी वाला हो जाएगा, इसमें से कोई नहीं। चीन, पाकिस्तान, मंगोलिया, थाईलैंड के सशस्त्र बल ये साझा भाग्य नाम का जो 2021 का बहुराष्ट्रीय शांति रक्षा अभ्यास था उसमें भाग लेंगे। तो ये पूरा कार्यक्रम था। डी वाले ऑप्शन को इसमें से इसलिए चुनना पड़ रहा है क्योंकि एक साथ उसमें से कोई भी चीज यहाँ उपलब्ध नहीं। क्वेश्चन नंबर 94 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि द गवर्नमेंट ऑफ, अब यहाँ पे कौन सी गवर्नमेंट है, मतलब दो देशों की सरकारों की बात हो रही है, have recently in ink the contract for the mega greater mail connectivity project. ये जो mega greater mail connectivity project है इसके लिए दो देशों की सरकारों ने आपस में अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। तो 94 का राइट आंसर क्या होना चाहिए? भारत और मालदीव होना चाहिए। और फिर बी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 95 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि अभय कुमार सिंह को अभी हाल फिलहाल में किस मंत्रालय का संयुक्त सचिव अपॉइंट किया गया है। और 95 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए वाला हो जाएगा, सहकारिता मंत्रालय। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। 96 में कहा गया कि airport service quality roll of excellence का सम्मान किस इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने जीता है, ये आपको बताना है। तो 96 का डी हो जाएगा, ये कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, यहाँ पर हमने देखा। इसके बाद 97 को देखते हैं। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने कहां से सबसोनिक क्रूज मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किया है, ये पहली चीज आपको बतानी है। और भारत सरकार विश्व बैंक के साथ किस राज्य के लिए 32 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण समझौता किया हुआ है, ये आपको बताना है। अब ये दो चीजें एक साथ पूछी गई हैं, तो 97 का राइट आंसर सी हो जाएगा। इसमें अगर आप ध्यान से देखें सी वाले ऑप्शन को चुन लेते हैं, ओडिशा राज्य और मिजोरम हो जाएगा। इसके बाद 98 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 98 में कहा जा रहा है कि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर निर्माता जॉन डेविड का देहावसान हो गया है। इन्होंने किस एंटीवायरस का निर्माण किया था, उसका नाम आप देखिए इसमें से, तो देखिए इसका बी हो जाएगा। ये जो वायरस था इसका नाम क्या था, मैकेफी। ठीक है, तो बी वाले ऑप्शन को चुन लिया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 99 को देखते हैं।
किस बैंक के द्वारा नई सुविधा पे और कॉन्टैक्ट लॉन्च करने की घोषणा की गई है और 2021 में एनटीपीसी ने राष्ट्र निर्माताओं के बीच भारत के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ताओं में से नियोक्ताओं में से कौन सा स्थान प्राप्त किया है? अब इसमें दोनों चीजें आपको एक साथ बतानी पड़ेगी। तो ए वाला हो जाएगा, कोटक महिंद्रा बैंक जो है उसने पे और कॉन्ट्रैक्ट को लॉन्च करने की घोषणा की है और एनटीपीसी ने अड़तीसवां स्थान प्राप्त किया है, ये दो चीजें, तो इसका करेक्ट आंसर ए होना चाहिए। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यानी 100 जीएस का लास्ट क्वेश्चन है। इसमें कहा जा रहा है कि सिंगापुर में सनसीन ग्रुप, सनसीप ग्रुप जो है इसने इंडो, इंडोनेशिया के किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर पार्क और ऊर्जा भंडारण प्रणाली के निर्माण के लिए दो बिलियन डॉलर खर्च करने की योजना बनाई है और कौन सा देश गोल्डन राइस रोपण को मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया है? तो इसका जो फाइनल आंसर है वो इसमें से कौन सा होना चाहिए? इसमें अगर आप देखें तो बी वाला ऑप्शन सही होगा, मतलब ये बॉटम है और फिलीपींस वाला जो विकल्प है ये सही है। तो बी को चुना और यहाँ से जो जीएस वाला सेगमेंट है वो खत्म होता है, अंग्रेजी वाला स्टार्ट होता है। और इसमें कहा है कि ग्रामेटिकल एरर को खोजिए, तो इसमें आंसर साथ ही में दे रखा है, फिलहाल इसे देख लेते हैं। तो देखिए इसमें सेंटेंस क्या है, Sunita is senior to me, यहाँ आप देख रहे हैं सेंटेंस को, Sunita is senior to me in this office and know all the rules. तो यहाँ पर जो गलत पार्ट है वो कौन सा है, एंड नो, ये वाला जो पार्ट है ना ये गलत है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, इसमें गड़बड़ी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा गया कि one should be careful to reread what they have written. अब यहाँ पर देखिए what they has written जो है, तो दे हैज रिटन जो यहाँ सेंटेंस का पार्ट है ना उसी में मिस्टेक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं, इसमें कहा गया कि the files you were look for the place on the table. तो you were look for जो सेंटेंस का पार्ट है उसमें मिस्टेक है। यहाँ अगर आप देखें इस सेंटेंस में तो you were look वाला जो पार्ट है उसमें दिक्कत है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, the actor smile to me when I enter the room as if she knew me. अब इसमें आप देखें तो सेंटेंस के किस हिस्से में दिक्कत है, the actor smiled to me, ये वाला जो पार्ट है इसमें मिस्टेक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देखते हैं, यहाँ पे करेक्ट अल्टरनेटिव आपको बताना है underline part in the sentence. तो the mother in slept while the child was playing. अब इसमें कौन सा होगा, वाज एस्लीप भरा जाना चाहिए। असल में यहाँ पर क्या करना था, करेक्ट अल्टरनेटिव भरना था, मतलब सेंटेंस को आपको करेक्ट करना है, कोई करेक्शन नहीं है तो नो सब्स्टिट्यूशन को चुनेंगे। लेकिन यहाँ चूंकि अंडरलाइन वाले पार्ट में हम सुधार कर सकते हैं, यहाँ पर हम लिख सकते हैं वाज एस्लीप, ठीक है। इसके बाद अगले वाले पार्ट को देखते हैं, यानी क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है कि our cook put puts too many salt in the food. तो ऐसा अक्सर होता है। अब यहाँ पे पुट्स टू मेनी ये जो है इसमें क्या इंप्रूवमेंट हो सकता है, तो पुट्स टू मच लिख सकते हैं, मेनी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, मच लिख सकते हैं। इसके बाद सेवेंथ नंबर के क्वेश्चन को देखिए, Riya went into shop because he has sale, माफ कीजिएगा it has sale. तो यहाँ पर जो it has sale है उसकी जगह पे क्या लिखा जा सकता है, तो it had a sale लिखा जा सकता है, हैज को हटा के वहाँ हैड और अ का इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, you have to wear this uniform whether you like it और नॉट, ठीक है। तो अब इसमें whether you likes it और नॉट ये वाला जो सेंटेंस का पार्ट है इसके नीचे अंडरलाइन है, इसकी uh, जगह पे क्या सब्सटीट्यूट किया जा सकता है, तो whether you like it or not, ठीक है, यहाँ इस प्रकार से इसे लिखा जा सकता है। इसके बाद अगले वाले को देख लेते हैं, मतलब अंतर क्या आया, यहाँ लाइक्स लिखा हुआ था, यहाँ सिर्फ लाइक लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखते हैं, you have my mobile number is not it, ये पूछा गया। अब इसमें जो अंडरलाइन किया है वो क्या है, इज नॉट इट, तो उसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं, तो डोंट यू ये लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन से लेकर फोर्टीन तक हमें एक्टिव पैसिव वाला कन्वर्जन देखना है, तो please look, please lock the door, ठीक है, ये सेंटेंस का पार्ट है। अब इसे कैसे लिखेंगे, तो you are requested to lock the door, इस प्रकार से लिखा जा सकता है, इसे कन्वर्ट किया तो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अ, इलेवन को देख लेते हैं, टेंथ के बाद इलेवन को। तो दे विल कंप्लीट, माफ कीजिएगा, they will complete the painting in a week's time. तो अब इसमें इसका कन्वर्जन कैसे करेंगे, the painting will be completed in a week's time, ठीक है, इस प्रकार से इसको कन्वर्ट किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं, they are going to open the shops at eleven o'clock, तो इसे कन्वर्ट कैसे करेंगे, the shops are going to be open at eleven o'clock. इसके बाद थर्टीन नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, they will not allowed mobile phone in the examination hall, तो इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे, यहाँ देखिए mobile phone will not be allowed in the examination hall. Question number fourteen को देखिए, you have made a mistake in writing your answer, तो uh, यहाँ आप देखें इसका कन्वर्जन कैसे होगा, a mistake has been made by you in writing your answer. इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन से लेकर एटीन तक हमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच का कन्वर्जन देखना है। तो पहले जो सेंटेंस है उसको देख लेते हैं। The boss said to his employee I will be happy if you finish this project at by evening, ठीक है, बाय इवनिंग यहाँ पे आप देख रहे हैं। तो ये है, अब इस सेंटेंस को कैसे कन्वर्ट करिएगा, तो इसमें चार विकल्प आप देख सकते हैं दिया हुआ है। डी वाला ऑप्शन सही है, the boss told his employee that he would be happy if he finish the finish that project by evening. इसके बाद अगले वाले पार्ट को देखते हैं, यानी क्वेश्चन को। सिक्सटीन नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि Vandana said I am being drop to office today. अब इसमें इसको बदलेंगे कैसे, तो Vandana said that she was being dropped to office that day, ठीक है, इस प्रकार से इसको कन्वर्ट किया जा सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देखते हैं, Akshay said I am making biryani today, इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो Akshay said that he was making biryani on that day, ठीक है, इस प्रकार से इसको लिखा जा सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन को देखिएगा, Jaya told me I have been waiting for you since four P M. अब यहाँ पर निश्चित समय के लिए सिंस का इस्तेमाल होता है, तो यहाँ जो तय समय है वो दिया हुआ है। इसे कन्वर्ट कैसे करेंगे, Jaya told me that she had been waiting for me since four P M, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी थ्री तक हमें फिलिंग द ब्लैंक वाला काम करना है। तो be care, be careful not to drop this glass case, it is very, अब यहाँ पे क्या भरा जाएगा, फ्रेगाइल भरा जाएगा, रिजिड भरा जाएगा, स्मूथ, हार्ड, एक्सपेंसिव भी हो सकता था लेकिन वो नहीं दिया है, तो फ्रेगाइल यानी कमजोर को आप भर सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखिए, the development of real estate has impacted इम्पैक्टेड द एनवायरनमेंट अब यहाँ पे जो खाली जगह है हैज़ के बाद जो खाली जगह है उसको भरना है तो यहाँ एडवर्सली हो जाएगा बुरी तरीके से। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखिएगा लंदन इज़ अब इसकी जगह पे अ यूरोपियन सिटी ये यूरोपियन कॉन्टिनेंट की सिटी है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखते हैं there are some dates और period of time in the history of the world known and remember remembers them तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा? मतलब इसकी जगह पे क्या लिखा जा सकता है? तो सिग्निफिकेंट लिखा जा सकता है, ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन वाला है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यहाँ खाली जगह दी हुई है। इफ़ चिल्ड्रन यहाँ देखें if children spend too much time watching television they can be create health problem for अब यहाँ पे देम सेल्फ अपने खुद के लिए वो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ खड़ी कर लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 24 से लेकर 29 तक हमें क्या करना है, यहाँ पे एक करेक्ट अल्टरनेटिव मतलब जो सेम मीनिंग वाला है उसको तलाशना है। तो मिनिएचर की जगह पे क्या भर सकते हैं? डिमिन्यूटिव भर सकते हैं। ये जो ए वाला ऑप्शन है, ये सही है इसके लिए, यहाँ सेम मीनिंग वाला। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर वही स्पेलिंग दी हुई है। अब इसकी जगह पे जो कॉमा फ्लैग दिया हुआ है, इसकी जगह पे क्या लिखा जा सकता है? तो डिस्ग्वेस भरा जा सकता है, जो बी वाला ऑप्शन है उसको चुन सकते हैं। इसके बाद क्लाइमेक्स लिखा है, क्लाइमेक्स की जगह पे क्या भर सकते हैं? कल्मिनेशन भर सकते हैं, जो सी वाला ऑप्शन है उसको चुन सकते हैं। इसके बाद मैनुअल है तो मैनुअल की जगह पे हैंडबुक लिख सकते हैं, ठीक है। Manual of electronics, handbook of electronics, वही बात है। डीपेन की जगह पे क्या भर सकते हैं? इंटेंसिफाई भर सकते हैं, ठीक है, वही चीज़ है, सेम मीनिंग, समानार्थी। करेज की जगह पे वेलोर भर सकते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं। नेक्स्ट, अब यहाँ पे थर्टी नंबर के क्वेश्चन से लेकर थर्टी थ्री तक हमें क्या करना है, यहाँ पर अपोजिट देखना है। तो अब देखिए इसमें से यहाँ पर लिखा हुआ है बॉयस्टेरस और इसकी जगह पे लिख सकते हैं पीसफुल, मतलब इसके अपोजिट यानी उल्टे के तौर पे। इसके बाद फिजिएबल लिखा है तो इसकी जगह पे इम्पॉसिबल लिख सकते हैं, ये वाला जो ऑप्शन है इसे देख सकते हैं। इसके बाद इंटेंशनल लिखा हुआ है तो इंटेंशनल की जगह पे एक्सीडेंटल लिख सकते हैं, ठीक है, मतलब आकस्मिक। इसके बाद लेमेंट है तो लेमेंट की जगह पे सेलिब्रेट लिख सकते हैं। लेमेंट मतलब क्या होता है? विलाप करना। अब इसके बाद थर्टी फोर से लेकर फोर्टी तक हमें क्या काम करना है, तो यहाँ वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आ गया और इसमें लिखा हुआ है people living at the same time. तो ये क्या होता है? कन, ये कंटेम्पोररीज हो सकता है, मतलब समकालीन जिन्हें कहा जाता है आपस में, जैसे कि महारानी विक्टोरिया और माफ कीजिएगा महारानी एलिजाबेथ और अकबर समकालीन थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को देखते हैं। One who can use both hand efficiently, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे एम्बी एम्बीडेक्स्टोरस कहा जाता है, ठीक है, सव्यसाची हिंदी में कहते हैं, ये चीज़ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स को देखते हैं। One who pretends to be what he not he is not, ठीक है, one who pretends to be what he is not, तो इसको क्या भरा जाएगा? तो हिपोक्राइट्स भरा जाएगा। इसमें जो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है उसमें शब्द आपको चुनने हैं सिर्फ। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ पर देखें कहा गया कि a sudden rush of large number of frightened people और एनिमल, इसको क्या कहा जाएगा? इसे स्टम्पेड कहा जाएगा। A place where nuns live and walk work, मतलब जहाँ पे नन्स रहा करती हैं, वो मतलब रहती हैं और अपना काम भी करती हैं, उस जगह को क्या कहा जाता है? कॉन्वेंट कहा जाता है। इसके बाद आप देखें एन इंटरनेशनल यहाँ आप देखें an internal and external framework of bone इसे क्या कहा जाता है? स्केल्टन कहा जाता है। जो बोन्स का इंटरनल और एक्सटर्नल फ्रेमवर्क होता है, उसको स्केल्टन कहते हैं। इसके बाद फोर्टी नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि area of grassland where animal graze तो उसे मिडो कहा जाता है। ठीक है, चारागाह। इसके बाद फोर्टी वन से लेकर फोर्टी सिक्स तक वही आइटम फ्रेज वाला है तो आउट ऑफ़ डेट इसका मतलब क्या है? समथिंग ओल्ड फैशन मतलब जिसका कि समय या फ़ैशन जो है वो खत्म हो चुका है। इसके बाद एज मैनर ऑफ़ फैक्ट तो ये क्या इसका अर्थ हो सकता है? मतलब आइटम दे दिया है आपको अर्थ बताने के कह रहा है। तो एक्चुअली इट इज़ हैपन माफ़ कीजिएगा एक्चुअली एज इट हैपन्स इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री में कहा गया कि कट वन शॉर्ट्स ठीक है तो इसकी जगह पे क्या इसका अर्थ लिख सकते हैं? टू इंटरप्ट समवन फोर्टी फोर को देखिए to take one's hat off तो ये आप इसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं? टू एडमायर समवन इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में कप ऑफ़ टी है तो समथिंग दैट प्लीजेज वन इसके बाद फोर्टी सिक्स को देखिएगा on the tip of my tongue तो ready readily available in my memory मतलब कहा जाता है ना कि एकदम जबान पर है और तुरंत आप पूछेंगे, तुरंत आ जाएगा बाहर। तो एकदम वो मस्तिष्क में मौजूद है, यादाश्त में मौजूद है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन को देखिएगा। करेक्ट वर्ड आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ नरिश लिखा हुआ है और स्पेलिंग के हिसाब से करेक्ट वही है, ठीक है। बाकी जितने इसमें है, सब में स्पेलिंग मिस्टेक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट को देखते हैं। कहा जा रहा है कि करेक्ट वर्ड को इसमें से चूज़ करिए तो रिकमेंड जो लिखा हुआ है वही सही लिखा है। बाकी जितने रेपिटेशन और रेफरेंस और रिसिप्ट्स उनमें स्पेलिंग मिस्टेक है। इसके बाद इनकरेक्ट वर्ड आपको तलाशना है तो यहाँ जर्नी की स्पेलिंग गलत है, वो देखकर मालूम हो रहा है, बाकी सब सही है। Next question number fifty last question है इस अंग्रेज़ी वाले सेगमेंट का। तो इनकरेक्ट वर्ड को इसमें से भी चुनना था तो रेडियस जो लिखा है वो गलत लिखा है, ठीक है स्पेलिंग गलत है यहाँ पे। और उसके बाद चलते हैं कंप्यूटर सेक्शन की ओर, इसमें पूछा जा रहा है कि किससे तात्पर्य है सॉफ्टवेयर की अनधिकृत कॉपी और वितरण से। तो ये सॉफ्टवेयर की पायरेसी होती है जिसमें कि अनऑथोराइज जो बिक्री है वो शुरू हो जाती है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहा जा रहा है कि कौन सा कथन गलत है। तो अल्टा विस्टा और लाइकोस शुरुआती दिनों की खोज के इंजन के उदाहरण है मतलब ये सर्च इंजन है एकदम शुरुआती दिनों के। और वेब क्रॉलर को वेब स्पाइडर के तौर पे भी देखा जाता है। तो इसमें से आपका इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है? कुछ भी गलत नहीं है, दोनों सही है, दोनों ऑप्शन जो है वो एकदम परफेक्ट है। तो नाइदर वन नॉर सेकेंड। इसके बाद थर्ड वाले को देखते हैं। बाइनरी लैंग्वेज में अल्फ़ाबेट का प्रयोग अल्फ़ाबेट का प्रत्येक अक्षर, प्रत्येक अंक तथा प्रत्येक विशेष कैरेक्टर के अनोखे योग से बना होता है। यहाँ पे आपको देखना है, देखकर बताइए आठ बाइट्स, आठ किलो बाइट्स, आठ कैरेक्टर, आठ बिट कौन सा होगा? देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी वाला हो जाएगा, आठ बिट्स के सहयोग से बना होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, फोर्थ वाला। इसमें कहा गया कि कंप्यूटर में डेटा किस रूप में संग्रहित होता है। तो कंप्यूटर में डेटा किस रूप में संग्रहित होता है? बाइनरी रूप में संग्रहित होता है, मतलब समझने की जो प्रणाली है वो बाइनरी होती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया कि वाणिज्यिक उपयोग के लिए उपलब्ध उपलब्ध कराया जाने वाला पहला कंप्यूटर तो यूनिवॉक था, यहाँ आप देख रहे हैं।
इसके बाद सिक्स नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग और घटक कौन से हैं? तो ALU, control unit and RAM, ये वाले जो पार्ट हैं ये इसके तीन मुख्य भाग हैं। इसके बाद सेवेंथ नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि कंप्यूटर का वह हिस्सा जहाँ डेटा और निर्देश भरा होता है उसको मेमोरी यूनिट कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? मेमोरी यूनिट कहते हैं। इसके बाद एट्थ नंबर के क्वेश्चन को देखिएगा, इसमें कहा गया कि कौ, कौन सा कंप्यूटर का घटक नहीं है, तो बेसिक यूनिट जो है वो कंप्यूटर का पार्ट नहीं है, बाकी जितना आप यहाँ देख रहे हैं वो सब होंगे, तो उन्हें भी ध्यान दीजिएगा। इसके बाद नाइन्थ नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि what is a group of program called, इसे क्या कहा जाता है? सॉफ्टवेयर कहा जाता है। प्रोग्रामों का जो समूह होता है वो सॉफ्टवेयर ही कहलाता है। इसके बाद टेंथ नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि किस तरह का उपकरण डायोड है, तो ये ग्राफिकल मतलब आरेखीय होता है, इसे आपने देखा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, लेकिन यहाँ पर ये उत्तर सही नहीं दिया है, ग्राफिकल डिवाइस नहीं है डायोड। डायोड में क्या होता है, दो, जैसे यूनिपोलर और बाईपोलर का उसमें सिस्टम होता है ना, तो बाईपोलर वाला जो सिस्टम है वो दिखाई देता है, तो इसका आंसर परफेक्ट नहीं है। फिलहाल अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में कहा गया कि कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है, बिट्स के द्वारा किया जाता है, और कैसे करेंगे। मॉडेम किस चीज को परिवर्तित करता है, तो मॉडेम जो है वो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करता है और डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करता है, दोनों काम करता है, इसलिए हम ए वाले सी वाले का चयन करते हैं इसमें विकल्प के तौर पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया कि ऑपरेटिंग सिस्टम ये किस सॉफ्टवेयर का सबसे सामान्य प्रकार है, तो सिस्टम सॉफ्टवेयर का है, यहाँ आप सी वाले ऑप्शन को चुनेंगे। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो ओरेकल जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बाकी जितने हैं वो अपने अपने समय के ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कहा गया कि कौन सा सॉफ्टवेयर विकास मॉडल लीनियर सेक्वेंशियल मॉडल भी कहा जाता है, तो ये वाटरफॉल मॉडल है, ठीक है, वाटरफॉल मॉडल या झरना मॉडल इसको कहा जाता है, वो है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखते हैं, इसमें कहा गया कि कंप्यूटर के द्वारा निकाला गया रिजल्ट कहलाता है, तो क्या होता है, वो आउटपुट होता है, आप इनपुट उसमें अप्लाई करते हैं तो वो आउटपुट देता है आपको। कंप्यूटर द्वारा दिए गए अनुदेशों पर कार्य करता है तो उसे क्या कहा जाता है, प्रोसेसिंग कहा जाता है, ठीक है, मतलब जो अनुदेश उसको दिए गए हैं उस पर वो काम कर रहा है, वर्क कर रहा है, तो वो चीज़ जो है वो प्रोसेसिंग है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन में कहा गया कि what is the main directory of disk, या डिस्क की जो मुख्य डायरेक्टरी है उसको क्या कहा जाता है, तो रूट कहा जाता है। इसके बाद आप देखें कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति को निम्नलिखित में से किसमें नापा जाता है, तो ये एम I P S में नापा जाता है। इसके बाद आप ट्वेंटी नंबर के लास्ट क्वेश्चन को देखें कंप्यूटर सेक्शन के, इसमें कहा जा रहा है कि excess three code of decimal two is क्या होगा, तो जीरो वन जीरो वन होगा, इसे आप निकाल सकते हैं। इसके बाद हिंदी वाला सेक्शन स्टार्ट होता है, इसमें पूछा गया कि अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है, तो इसमें अगर आप देखें तो कस्ट-, जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला, स्वयंभू। इसके बाद अवधी भाषा से जुड़े हुए कौन से नहीं है, तो इंशाअल्लाह खां जो है वो नहीं जुड़े हुए हैं। इसके बाद ब्रज भाषा का केंद्र तो मथुरा है, ब्रज क्षेत्र ही इनका केंद्र होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर में कहा गया कि भाषा की सबसे छोटी इकाई तो वर्ण होती है, ठीक है, वर्ण या अक्षर जो होते हैं उसी से भाषा बनती है, धीरे धीरे पहले लिपि विकसित होती है फिर भाषा बनती है। इसके बाद आप देखें असल में भाषा पहले विकसित होती है, लेकिन जब लिपिबद्ध होती है तभी उसे आकार मिलता है, तभी उसे साकार माना जाता है।
अरबी उपसर्ग अल का क्या अर्थ होता है? तो अल का मतलब होता है निश्चित, ठीक है। अल जो शब्द है ये किसी भी शब्द के आगे जुड़ेगा तो उसे निश्चित कर देगा। इसके बाद छठवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए, प्रत्यय लगा है किस शब्द में बताइए, तो जादूगर में लगा है, ठीक है, जादू के साथ गर प्रत्यय जोड़ा गया है। इसके बाद छायादार, ये किस भाषा का संकर शब्द है? तो छाया और दार, ठीक है, छाया जो शब्द है ये संस्कृत का है और दार शब्द जो है ये फारसी का प्रत्यय है, दोनों को जोड़कर बनाया गया छायादार, ये संकर शब्द हो गया। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, नील कमल की श्रेणी के समास की श्रेणी में आता है, ये आपको बताना है। तो कर्मधारय समास है, नीला है जो कमल, कर्मधारय है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया कि गोदी में बैठकर दाढ़ी नोचना, भलाई करने पर भी दुष्टता करना। एक तो तुम्हें गोदी में बैठाया और ऊपर से तुम उसमें फायदा लेकर दाढ़ी नोचना शुरू किए। क्वेश्चन नंबर टेन को देखिए, हमारा समाज उन्नति के पथ में है, वाक्य में किस तरह की अशुद्धि है? तो भाई पथ पर है होना चाहिए ना, यहाँ पथ में लिख दिया गया, तो यहाँ पर और में में कोई अंतर ही नहीं दिख रहा है, मतलब कारक की अशुद्धि है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिए, यहाँ पर समानार्थी जोड़ा जो अनुपयुक्त है वो आपको तलाशना है। तो बादल और नीर वाला जो जोड़ा है वो अनुपयुक्त है, ठीक है, बाकी जितने हैं उसमें अगर आप देखें अर्थ में समानता है, लेकिन बादल और नीर एक जैसे नहीं हो सकते, मतलब अर्थ में समानता नहीं हो सकती। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यानी ट्वेल्व को देखिए, रमा विद्यालय जाएगी, कौन सा काल है? तो सामान्य भविष्य है आगे का। इसके बाद वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध का चयन आपको करना है, तो अभी शब्द ठीक लिखा है, बाकी सब गलत है, अंत्याक्षरी होता है और अभ्यस्त होता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, ज्येष्ठ का तद्भव रूप क्या होगा? तो जेठ होगा, ज्येष्ठ जो है वो तत्सम है। इसके बाद अब अगले वाले जनरल इंटेलिजेंसिया में आ जाते हैं और इसमें आठ से नौ बजे के बीच में किस समय पर घड़ी की दोनों सुइयों के बीच में एक दूसरे के विपरीत दिशा को देखेंगे, तो ये कौन सा समय होगा कि दोनों सुइयां एक दूसरे के जस्ट अपोजिट होंगी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी वाला, मतलब इसमें आठ दस और दस ग्यारह, मतलब ये वाला जो टाइम है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखिए, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों से संबंधित अक्षर समूह को आपको चुनना है। तो ग्लो को हम लोग लिख सकते हैं एफ जी एन यू, उसी प्रकार से पी टी ई एल की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, तो इसका जो कोड वर्ड है वो कुछ इस प्रकार से आएगा ओ आर डी जे। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यहाँ पे भी संबंधित जो अक्षर समूह है उसको चुनना है। तो एडम को लिख सकते हैं जे क्यू आर एन, वैसे ही एफ एल एम ओ जो है इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो अगला वाला जो है वो बी जेड वाई एस हो जाएगा। ये सीक्वेंस है एक तरह का जिसे कि आपको बिठाना था। इसके बाद नेक्स्ट को देखना है, इसमें कहा जा रहा है कि एक निश्चित कोड में चार सात सौ इकतालीस को माई फेवरेट मेनू लिखा गया है, दो सौ चौंसठ को योर फेवरेट फूड लिखा गया है और इकतालीस सौ पच्चीस जो है इसको आल योर फेवरेट मेनू लिखा गया है। अब उसी पैटर्न कोड में आपको क्या करना है, आल रेसिपी को लिखना है, तो कैसे लिखिएगा, मतलब उसकी कोडिंग कैसे करिएगा। तो फोर्थ वाला जो आप देख रहे हैं इसका बी हो जाएगा 53 आएगा, ठीक है 53 आएगा। इसके बाद फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं, निखिल अपने भाई रोहन से आयु में आठ साल छोटा है। रोहन की आयु उस समय क्या होगी जब वह निखिल से दोगुना बड़ा था, आयु में दोगुना बड़ा था, तो 16 साल की रही होगी, ये आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं, यहाँ कहा गया कि एक लड़की का परिचय देते हुए अनुज कहता है कि वह यानी वह लड़की मेरे दादाजी की मात्र एकमात्र बहू के भाई की पुत्री है, ठीक है। उस लड़की के पिता अनुज से किस प्रकार संबंधित है, तो चाचा का संबंध है, ठीक है, अनुज उनका भांजा है, माफ कीजिएगा भतीजा है, और वो उसके चाचा है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, यहाँ पर आपको श्रृंखला पूरी करनी है। तो डी के बाद दो लेटर आपको भरने पड़ेंगे, उसके बाद फिर एन है, फिर दो लेटर भरने हैं, फिर एन एन डी एम लिखा है, फिर एक खाली जगह है, इस प्रकार से। तो M N D M N ये वाला जो इसमें लेटर है, मतलब सीक्वेंस है, उसको भरा जाएगा। इसके बाद आठवें नंबर के क्वेश्चन में भी वही श्रृंखला पूरी करनी है, तो चार सोलह छत्तीस, उसके बाद एक खाली स्थान, फिर सौ एक सौ चौवालीस, ऐसे बीच में क्या भरिएगा। तो ये जो क्वेश्चन है इसमें चौंसठ भर लीजिएगा, आगे क्या करना है चौंसठ भर लेंगे। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया कि हॉनेस्टी जो है इसका कोडिंग किया गया है, वैसे ही पुअर्टी की कोडिंग की गई है। तो आपको ये बताना है कि हॉर्स की कोडिंग करने पर क्या आएगा, तो ये आएगा fifty one zero forty two ये वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया कि अरेंज करिए इन्हें अंग्रेजी शब्दकोश यानी जो डिक्शनरी है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ इन्वेंट्री है, इवोल्यूशनरी है, इसके अलावा इनविजिबल है, इनवेरिएबल है और इन्वेस्टिगेट है। कैसे करेंगे इसे, तो डिक्शनरी में जिस क्रम में रहता है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, इसका जो ए वाला सीक्वेंस है वो सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। सुधा दक्षिण दिशा की ओर आठ किलोमीटर दूरी तय करती है, फिर वह दाएँ मुड़कर सात किलोमीटर चलती है, उसके बाद फिर वह दाएँ मुड़कर आठ किलोमीटर आगे चलती है। अब वह अपने गंतव्य बिंदु से जो प्रारंभिक बिंदु था वहां से कितनी दूर है ये आपको बताना है। तो चार किलोमीटर दूर है, इसका ग्राफ अगर आप बना लेंगे तो आराम से इसमें से निकाल सकते हैं। इसके बाद से ट्वेल्थ नंबर के क्वेश्चन को देखिएगा। छह मार्च 2005 को सोमवार था, ठीक है, छह मार्च 2005 को क्या था, सोमवार था। और 6 मार्च 2004 को सप्ताह का कौन सा दिन था, तो रविवार रहा होगा। इसमें कैलेंडर की ट्रिक लगाकर आप निकाल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया कि एक निश्चित कोड भाषा में ब्लेम्ड को लिखा जा सकता है कुछ इस प्रकार से, जैसे कि यहाँ कोडिंग की गई है, यहाँ आप देख रहे हैं। और उसी प्रकार से डिसेक्ट को लिखा जा सकता है इस प्रकार से। तो उसी कोड में अगर हम पोलैरी को लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, तो इसका जो डी वाला ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग लिखेंगे। यहाँ कोडिंग करना आपको थोड़ा सा सेट बैठाना पड़ेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिए। एक घड़ी जिसमें दिखाया जाने वाला समय समान रूप से आगे बढ़ाया जाता है, तो सोमवार को दोपहर बारह बजे सही समय से वह दो मिनट पीछे रहती है, और वही घड़ी अगले सोमवार को दो बजे, जो दोपहर के दो बजे का टाइम है, उस समय सही समय से चार मिनट अड़तालीस सेकेंड आगे रहती है, ठीक है, चार मिनट अड़तालीस सेकेंड आगे रहती है। तो घड़ी कब सही समय दिखाएगी, तो बुधवार को दोपहर दो बजे वह सही समय दिखाएगी, ठीक है, ये वाला सही है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखिए। फिफ्टीन में कहा गया कि after three days in a month यहाँ दिया हुआ है, इसे आप देख रहे हैं फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन। सैटरडे यहाँ पे कहा गया कि सैटरडे कम उसी उसी महीने की जो सत्ताईस तारीख है उस दिन कौन सा दिन होगा ये आपको बताना है। मतलब what day will be on twenty seventh of the same month, ये आपको देखना है। तो इसमें से मंडे हो जाएगा, मतलब जो पीछे की तारीख है वो दे दी है, आगे का पूछ रहा है, तो इसमें से मंडे होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखिए, कहा जा रहा है कि बी और सी का भाई ए है और सी की माँ, सी की माँ इसमें से कौन सी है, C is the mother of A. यहाँ पे थोड़ा सा इसका अंग्रेजी वाला देखिएगा, A is the brother of B and C is the mother of C, ठीक है, और A is father, then which of the following is definitely not true. अब इसमें थोड़ा सा आपको इसमें डाल कर देखना होगा तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ई का पुत्र भी बी है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ थोड़ा सा, यहाँ कुछ अल्फ़ाबेट जो है वो मिस्ड है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट जो पार्ट है वो है जनरल एप्टीट्यूड वाला। इसमें कहा जा रहा है कि शांति 20 प्रतिशत के लाभ पर घड़ी बेचना चाहती है और उसने घड़ी 10 प्रतिशत कम पर खरीदी थी, 30 तीस कम पर बेची तो उसे 20 प्रतिशत का लाभ हुआ। अब घड़ी घड़ी का लागत मूल्य कितना है ये आपको देखना है तो 240 है टोटल, ठीक है। अल्कोहल और जल के एक मिश्रण के आ, मतलब यहाँ दिया हुआ है अल्कोहल और जल के एक लीटर के मिश्रण में पानी जो है वो तीस प्रतिशत है और इस मिश्रण में कितना अल्कोहल और डाला जाए कि जल का प्रतिशत पंद्रह हो जाए, तो एक हज़ार मिलीलीटर डाल देना चाहिए। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। यदि वृत्त की त्रिज्या को सोलह प्रतिशत बढ़ाया जाता है तो इसका क्षेत्रफल चौंतीस दशमलव पाँच छह फीसदी बढ़ जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि ए किसी कार्य को बारह दिन में समाप्त कर सकता है, बी इसे दस दिन में करता है, तो ए बी सी तीनों मिलकर पाँच दिन में पूरा कर लेंगे। अब सी अकेला इस काम को अगर करे तो कितना दिन लगेगा? साठ दिन लगेगा, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि दो क्रमबद्ध सम संख्याओं का गुणनफल दो सौ अट्ठासी है, ऐसे में उन संख्याओं का पता लगाइए, तो सोलह और अट्ठारह वो संख्याएं हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। इसमें कहा गया कि the ratio of incomes of Ram and Shyam is five ratio eight and the ratio of their expenses is one ratio one ratio two and the savings of each is rate fifteen hundred. If yes then find the income of A. अब यहाँ पर ए की जो इनकम है वो आपको तलाशनी है, तो ए की इनकम क्या है? तीन हज़ार सात सौ पचास रुपए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए। इसमें कहा गया कि किसी वस्तु की वस्तु को पाँच प्रतिशत की हानि की अपेक्षा दस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता तो विक्रेता को पचहत्तर रुपए अधिक मिलते। वस्तु का क्रय मूल्य कितना है ये आपको बताना है, तो पाँच सौ रुपए है क्रय मूल्य, यहाँ आपने देखा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखिएगा। कोई व्यक्ति दस किलोमीटर प्रति घंटा की बजाय चौदह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो वह बीस किलोमीटर अधिक चल पाता है। उसके द्वारा तय की गई वास्तविक दूरी क्या है? पचास किलोमीटर, ठीक है, यहाँ आप निकाल लीजिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन को देखें। इसमें कहा गया कि कैन में दो द्रवों का मिश्रण किया गया है, ए, ए और बी का अनुपात जो मतलब इसमें लिक्विड है, ए और बी क्या है? लिक्विड है, तो उनका अनुपात क्या है? सात और पाँच का है। यहाँ से नौ लीटर मिश्रण को निकाल लिया जाता है और कैन को बी वाले तरल से भर दिया जाता है, तो ए और बी का जब अब रेशियो है वो सात और नौ का हो जाता है, ठीक है। इस लीटर तरल में शुरुआत में कितना जो ए है, मतलब ए वाला लिक्विड जो है वो कितना पहले शुरुआत में डाला गया था, ये आपको बताना है। तो शुरुआत में वो 21 लीटर डाला गया था, ठीक है, लीटर के हिसाब से 21 लीटर टोटल डाला गया था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि आठ व्यक्तियों के औसत भार में ढाई किलोग्राम की वृद्धि होती है। जब उनके पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में पैंसठ किलो, यहाँ आप देख रहे हैं पैंसठ किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के स्थान पर एक नया व्यक्ति आ जाता है, मतलब आठ व्यक्तियों का एक ग्रुप था और उनका जो औसत भार है जितना भी रहा हो उसमें ढाई किलो की वृद्धि हो जाती है। कैसे? क्योंकि उनके जो ग्रुप था उसमें पैंसठ किलोग्राम भार वाले व्यक्ति के स्थान पर एक नया व्यक्ति आ जाता है और उस नए व्यक्ति का वजन थोड़ा सा ज़्यादा है, तो कितना ज़्यादा है कि उसकी वजह से ढाई किलो औसत जो है वो बढ़ जा रहा है। तो नए वाले का वजन क्या है? पचा, ये पचासी किलोग्राम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। बेलन की त्रिज्या दस सेंटीमीटर है, ऊंचाई चार सेंटीमीटर है। बेलन की त्रिज्या या ऊंचाई कितने सेंटीमीटर जोड़े जाएं उसमें कि बेलन का आयतन उतना ही वृद्धि के साथ दिखाई दे।
तो आप देखिए, पाँच सेंटीमीटर अगर हम जोड़ देते हैं मतलब त्रिज्या में भी और ऊंचाई में भी, ये है आपका बेलन और इसकी जो त्रिज्या है वो 10 सेंटीमीटर है और ऊंचाई जो है वो मात्र चार सेंटीमीटर है। अब इसमें अगर आप पाँच पाँच सेंटीमीटर जोड़ देते हैं तो आयतन में भी उतनी ही वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। इसमें एक टैंक के छिद्र में एक टैंक में छिद्र है यानी रिसाव है और आठ घंटे में वो छेद उसे खाली कर देगा। टैंक भरने के लिए एक और पाइप लगाया जाता है और प्रति घंटे छह लीटर वो पानी भर देता है। पाइप को खोल दिया जाए लेकिन छिद्र का जो रिसाव है वो भी चलता रहे, तो टैंक जो है वो बारह घंटे में खाली हो जाता है। टैंक की क्षमता क्या है ये बताइए। तो 144 लीटर का टैंक है, ज़्यादा बड़ा नहीं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में यहाँ पर इक्वेशन दे रखा है और इसका सॉल्यूशन आपको बताना है। तो देखिए इसमें 6.5 point five into four point seven plus six point five into five point three upon one point three into seven point nine इस प्रकार से दिया हुआ है। कुल मिलाकर इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, 50 हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 में कहा गया कि सात हज़ार नौ सौ तीस रुपए की राशि तीन भागों में बांटी जाती है। ए बी सी जो है ये क्रमशः दो, तीन और चार वर्षों के लिए पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज पर ऋण के रूप में उसे प्राप्त करते हैं। यदि तीनों की राशि उनके ऋण से संबंधित अवधि के अवधि के बाद बराबर हो जाए, ठीक है, अवधि के बाद बराबर हो जाए, तो ए ने कितने रुपए का ऋण लिया था ये आपको देखना है। तो दो हज़ार सात सौ साठ रुपए का ऋण लिया था, यहाँ आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखिए, इसमें कहा गया कि त्रिभुज ए बी सी में बी सी का मान 24 सेंटीमीटर है, त्रिभुज का क्षेत्रफल 120 सेंटीमीटर स्क्वायर है और ए डी जो रेखा है वो बी सी पर परपेंडिकुलर है यानी लंब है। ये जो चिन्ह आप देख रहे हैं ना ये लंब का होता है ऐसे। और इसमें ये कहा जा रहा है कि बी डी के मध्य बिंदु और ए सी के मध्य बिंदु के बीच की दूरी आपको ज्ञात करनी है। तो ये ट्रायंगल आप बना के इसमें चित्र देख सकते हैं, तेरह सेंटीमीटर होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखिए, सिक्सटीन में कहा गया कि यहाँ आप देखिए कि जो बी है वो एक बटे छह समय में ए बी की तुलना में आधा काम करता है, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा प्रश्न जो है उसको देखिएगा, और A does half as much work as B in, यहाँ पे थोड़ा सा प्रश्न को देख लीजिए। कहा जा रहा है कि A does half as much work as B in one six of the time. If together they take ten days to complete a work, how much time shall B take to do it alone. अब इसमें आपको देखना है, मतलब बी जो है अकेले करने में कितना समय लेगा, तो चालीस दिन का समय लेगा, इतना हमने देखा। और यहाँ पर ये मॉक टेस्ट खत्म होता है। तब तक के लिए नमस्कार।